हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है भाई Magnet Brains के इस अमेजिंग यूट्यूब चैनल पर, जहां Magnet Brains आपको प्रोवाइड करते हैं ऑल द सब्जेक्ट्स, सारी क्लासेस के, दैट इज के ट्वेल्व यानी किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्व की सारी क्लासेस के सारे सब्जेक्ट्स के पूरे पूरे सिलेबस के videos and that too free of cost. हर एक कॉन्सेप्ट को डिटेल में पढ़ाया जाता है only on Magnet Brains YouTube channel. आप हमारे यूट्यूब चैनल पे पढ़ाई कर सकते हैं, किसी भी बोर्ड के बच्चे हैं, UP board, MP board, Bihar board या फिर CBSE बोर्ड, बढ़िया तरीके से बिना किसी चार्ज के। मैं हूं भाई जीशान, योर मैथ्स मेंटोर, और आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं Magnet Brains के इस अमेजिंग यूट्यूब चैनल पर। देखो दोस्त, आज क्या पढ़ने वाले हैं, आज class 9 के प्यारे बच्चों को पढ़ाने वाला हूं मैं ट्रायंगल्स चैप्टर के कुछ बहुत ही ज्यादा important questions, that is the most important questions part 3। इस थर्ड पार्ट में बेटा अपन को 21 से लेकर 30 क्वेश्चन तक पूरे कवर अप करना है। इजीली हो जाएंगे, थोड़ा सा लेंदी वीडियो हो सकता है बिकॉज डिटेल में एक लाइन लिखकर समझाता हूं तो यार समय तो लगता है। बिल्कुल ऐसे समझाता हूं जैसे आप एक तरह से ऑफलाइन में बैठकर किसी स्कूल टीचर से या किसी एक ऐसे टीचर से सीख रहे हो जो आपको बिल्कुल सामने पढ़ा रहा है स्टेप बाय स्टेप, इसीलिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम लगता है। तो चलो यार जल्दी से पेन, कॉपी, नोटबुक जो कुछ भी निकालना है सब निकाल के बैठो, बिकॉज आप भी मेरे साथ इन सारे क्वेश्चंस को करोगे अटेम्प्ट। तो ये रहा हमारा पहला question for today. What is this question saying? ये क्वेश्चन कह रहा है prove that the medians of an equilateral triangle are equal. Okay, देखो भैया, पहले तो इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाते हैं, ठीक है सर। ये हो गया अपना बढ़िया वाला इक्विलेटरल ट्रायंगल तैयार, ठीक है। अब भाई इसकी मीडियन बनाओ, इसकी अपन मीडियन बनाए। मीडियन क्या होती है सर? मीडियन होती बेटा ऐसी लाइंस, सुनते जाना सुनते जाना, ऐसी लाइंस जो वर्टेक्स से आके बेस को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते। गौर से सुनिएगा, यहां से अपन ने मीडियन बनाई, ये हो गई मीडियन, ठीक है, ये हो गई मीडियन। अरे भाई सीधी बन जाना, ठीक है सर, ये हो गई मीडियन। यहां से अपन ने मीडियन बनाई, सामने जाएगी, यहां हो गई ये मीडियन। यहां से अपन मीडियन बनाएंगे, यहां पर ये टकराएगी, ये हो गई भैया अपनी मीडियन, ठीक है। ओके, तो जल्दी से नाम लिख लेते हैं सर। <coughs> ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, टोटल 6 पॉइंट्स आ गए, हाँ 6 पॉइंट्स आएंगे, ठीक है। थोड़ा सा प्रॉपरली, थोड़ा सा स्लो चलेंगे बिकॉज इस ट्राइंगल का नाम है एबीसी, ठीक है sir, ABC, this is an isosceles triangle, ठीक है। और मीडियंस दी गई हैं, तो मैं एक चीज बताऊं बढ़िया, याद रखना क्लास टेंथ में काम आएगी, चैप्टर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में पूछा जाएगा। सारे मीडियंस, किसी भी ट्राइंगल के सारे मीडियंस एक पॉइंट से गुजरते हैं, कॉन्सेंट्रिक होते हैं, गौर से सुनना। तो ये कॉन्सेंट्रिक कह रहा हूं यार, सॉरी, कॉन्करेंट होते हैं। <clears throat> तो ये जो पॉइंट होता है ना, तीनों आ, मीडियंस के मिलने का, इसको बोला जाता है सेंट्रोइड ऑफ अ ट्राइंगल। याद रखना इधर फिलहाल काम नहीं है, मैं ऐसे ही बता रहा हूं एक्स्ट्रा में, ठीक है सर। तो हमको जो दिया गया पहले तो हम वो लिखेंगे गिवन। क्या गिवन है सर हमें? हमें गिवन है sir ABCD is an equilateral triangle, that is AB is equal to BC is equal to CA, ठीक है, ये हमको गिवन है। और लेटेस्ट से लेटेस्ट से लेट कर लेते हैं कि ईच साइड इज 2x, ठीक है, लेट कर लेते हैं अपन, let AB is equal to 2x, BC भी 2x और CA भी 2x, सब 2x होंगे। एक 2x हो गया तो दूसरा भी 2x और CA तीसरा साइड भी 2x। 2x ही क्यों सोचा उसका भी रीजन बताऊंगा, x भी ले सकता था पर 2x ले लिया मैंने, ठीक है। तो सर यहां पर एक चीज तो क्लियरली समझ में आ गई जो आपने मेंशन कर दी कि यहां से लेकर यहां तक ये जो पार्ट है पूरी B से लेकर C तक, ये पूरा का पूरा अपन ने 2x मान लिया, ठीक है दोस्त, यस सर क्लियर है, यस सर क्लियर है, ठीक है। ऐसे ही बच्चों गौर से सुनिएगा, ये जो दूसरी लाइन है ये, ये AC, ये भी अपन ने 2x मान लिया, कितना मान लिया सर 2x, ठीक है दोस्त, यस सर। इसी के साथ बच्चों अपन ने इसको भी, तीसरी जो साइड है, ये तीसरी साइड है जो, इसको भी अपन ने 2x मान लिया। डन, यस सर डन। तो अभी इसको फिर से मोड़ देते हैं क्योंकि सीधी लाइन नहीं बन पाती, इसलिए मैंने इनको मोड़ना चाहा, ठीक है सर डन। हम्म, अभी ठीक है, ये भी 2x और ये भी 2x, each side of this triangle is 2x units in length, ठीक है। अब मीडियन क्या होता है? मीडियन देखो ए से लेकर जैसे ही मीडियन इस पे बीसी पे आया अपन कह देते हैं A D is the median, BE is the median, C F is the median. तो मीडियन पता क्या करता है बेटा? मीडियन बेस को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देता। मतलब अगर ये 2x है, अगर ये पूरा 2x है तो AD ने BC को x और x में डिवाइड कर दिया, तो ये कितना कितना हो जाएगा बेटा? This will become BD will become x and तुम्हारा DC, DC will become x। ये भी x हो गया सर और ये भी x हो गया। सर जैसे ही B से मीडियन बनाई AC के ऊपर तो AC जो 2x है वो दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो गई। तो बेटा EC ये 2x का आधा, ये 2x का आधा और ये भी 2x का आधा, यानी x और x। सेम हैपेंस here कि जब C से AB के ऊपर मीडियन बनाया तो AF और FB 2x का आधा आधा हो गया, यानी x और x। बात क्लियर है? ये सर। तो इससे ये समझ में आया <clears throat> कि this equal this equal this equal this equal this equal this, ये छह के छह पार्ट्स इक्वल हो गए। मतलब सर, मतलब this equal this equal this equal this equal this equal this, इन पे सिंबल्स लगा लो इक्वल के। डन है? यस सर डन है। Now part number 2, each angle of equilateral triangle is 60 degree, you know very well, ठीक है। ईच एंगल है ना, अपन यहां लिख देंगे we know We know that each interior angle, each interior angle of an equilateral triangle, of an <clears throat> equilateral triangle is equal to 60 degree. तो एंगल ए और एंगल बी और एंगल सी तीनों इक्वल हो जाएंगे बच्चों 60 डिग्री के, तीनों ही 60 डिग्री होंगे। और अगर आपको ये नहीं पता तो ये बहुत शर्म की बात है बेटा कि you don't know each angle of an equilateral triangle 60 degree. Sir this is equal to this is equal to this, ठीक है। तो भैया पता होगा, मुझे पूरी उम्मीद है यार, ठीक है सर। अब शुरू करते हैं हम अपने काम पे, जो मेन काम हमें इस क्वेश्चन में सॉल्व करने के लिए दिया गया है। क्या दिया गया है? हमसे बोला गया है कि प्रूफ करो every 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 median is equal, सारी मीडियंस एक दूसरे के इक्वल है। तो यहां लिख देते हैं सर अपन टू प्रूफ। बड़ा क्वेश्चन है बेटा तो ध्यान से सुनो, टू प्रूफ, ठीक है सर। क्या है मतलब मीडियन है क्या सर? मीडियन है एडी, मीडियन है बीई, मीडियन है सीएफ, तीनों इक्वल प्रूफ करना है। We have to prove AD is equal to BE is equal to CF. इन तीनों को, इन तीनों मीडियंस को इक्वल प्रूफ करना है, ठीक है सर, करा देंगे, नॉट अ बिग डील, ठीक है। इसको जरा हटाओ और यहां लिख दो, ठीक है सर, ये यहां ले आए, ठीक है, डन, ओके। इसको भी यहां साइड में लिख दो ताकि जगह का अच्छा यूज हो जाए, उपयोग अच्छा हो, ठीक है। और टू प्रूफ यहां लिख देते हैं, ओके डन। तो चलो सर शुरू करते हैं। पहले अपन एक काम करते हैं, इन दोनों, इन तीनों साइड्स को इक्वल कराना है, इन दोनों में से इन दोनों को कराते हैं, एडी और बीई, ठीक है बेटा। एडी, एडी गौर से सुनना, गौर से सुनना, एडी पूरा एडी सर ये है एडी, इससे रिलेटेड कोई एक ट्रायंगल ले लो, चलो ये वाला ट्रायंगल बना लेते हैं, ठीक है। और बीई, बीई कौन सा है? बीई है, इससे रिलेटेड ये वाला ट्रायंगल बना लेते हैं, कोई सा भी बना सकते हो, बस आनी चाहिए साइड्स, ठीक है सर। चलो बनाते हैं। एडी यानी एबीडी, चलो ट्रायंगल एबीडी बना लेते हैं। <clears throat> दिस इज ट्रायंगल एबीडी, ठीक है, अच्छे से बनाते हैं sir, okay. This is triangle ABD and the other one is BE, BEC, triangle BEC, ठीक है, ट्रायंगल बीईसी, ये हो गया ट्रायंगल बीईसी, ठीक है, डन। सुनते जाना, अभी एक चीज और बताऊंगा सर। ये हो गया एडी जिसमें एडी आई मीडियन, और ये हो गया बीईसी, ठीक है, डन। सुनो, नंबर वन, पहले तो नाम लिख लेने दो मुझे, एडीबी and this is BEC, BEC, ठीक है। Number one is angle B, पूरा पूरा एंगल बी आया। जब अपन ने ये पूरा ट्राइंगल कट करके निकाला तो पूरा एंगल बी आया, एंड पूरा angle B is how much, it is 60 degree. Sir ये 60 डिग्री है। यहां पूरा का पूरा एंगल सी आया बेटा, ये 60 डिग्री है, तो ये दोनों एंगल इक्वल है, पूरे पूरे 60 60 बाहर निकल के आए। This is 60 degree, let me just write it down, and this is 60 degree, let me just write it down. ठीक है सर, ये दोनों 60 डिग्री ईच है, ठीक है, लिख लिया। Next sir, BE is equal to AB, कैसे सर? बीसी, बीसी पूरा 2x है, बीसी पूरा 2x है, एबी पूरा 2x है, तो ये, ये दोनों इक्वल हुए। ये सही बात है यार, ये तो बिल्कुल सही बात है। Okay, equal sides of a triangle है ना। <coughs> नेक्स्ट सर, नेक्स्ट है एडी, जैसे ये दोनों, इनको पहले इक्वल का मार्क लगा दें, ठीक है sir. BD is equal to EC, ऐसा क्यों? बीडी देखो ना सर कितना है, बीडी एक्स है, ईसी भी एक्स है, है ना। Getting my point? Yes sir, बिल्कुल गेटिंग योर पॉइंट। ये हो गया एक्स यानी बीडी और ये हो गया ईसी that is x, ठीक है। एबी ये अपना 2x है, ठीक है, दिस इज 2x, और BC this is also 2x, तो ये दोनों इक्वल है। अब बेटा हमें काफी चीजें मिल गई इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट कराने के लिए, और इनको कॉन्ग्रुएंट कराते हैं अपन, ठीक है। Let us walk walk along. तो in triangle, in triangle ABD, let us write it this name like ABD, and अब इसका नाम सही से लिखना बेटा, एंड ट्रायंगल, इसका नाम बी से शुरू होगा, एबीडी, तो C B C E, B C E नाम होगा इसका। क्यों होगा बताता हूं, सुनो, बी सी ई क्यों नाम होगा। मैंने ए से शुरू करा जिसपे कोई एंगल नहीं बना, तो इसका नाम बी से शुरू होगा जिसपे कोई एंगल नहीं बना। ए से मैं गया 60 डिग्री वाले के पास, तो बी से मैं जाऊंगा 60 डिग्री सी के पास, बी सी ई हो गया ना, ठीक है। Angle side, side angle side, S S, देखो side angle side, S S और बीच में एंगल, तो साइड एंगल साइड से इन दोनों को कर दो बेटा कॉन्ग्रुएंट, ठीक है सर। तो A B equal B C, A B equal B C, ठीक है सर। क्यों sir? Equal sides of equilateral triangle, ठीक है, लिख देंगे अपन equal sides of equilateral triangle. Equal sides की जगह सिर्फ साइड्स ऑफ लिख दोगे तो भी काम चल जाएगा, साइड्स ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, ठीक है sir. Next, B D is equal to CE, B D is equal to CE, B D is equal to बेटा सीई। ये क्यों है? ये है, गौर से सुनना, ईच एक्स लिख दो बस, बहुत है, ईच एक्स, ठीक है, डन है सर। लेट अपन ने ये कर ही लिया, ठीक है, डायगोनल डायगोनल है। Angle A B D is equal to angle B C E, angle A B D जो कि, अ, 60 डिग्री है is equal to B C E, angle B C E है ना, ईच 60 डिग्री। ये तो अपन को सर पता है, every angle of, uh, equilateral triangle is 60 degree, हो गया बेटा। Therefore we can say that, therefore we can say that by side angle side S A S rule, of congruency, rule of congruence, we can say that triangle ABD is congruent to triangle BCE. अब ये किया क्यों गया? ये किया गया इन दोनों को इक्वल कराने के लिए, AB और BE को इक्वल कराने के लिए। देखो AD and BE are corresponding sides of these two congruent triangles. दोनों कॉन्ग्रुएंट triangles हैं, इनके कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स हैं। देखो लास्ट फर्स्ट से लास्ट लेटर, फर्स्ट से लास्ट लेटर, तो हम क्या कह सकते हैं? हम कह सकते हैं sir therefore by CPCT, by CPCT we can say that AD is equal to BE, AD is equal to बेटा BE। इसको ले लेंगे इक्वेशन नंबर वन, <clears throat> ठीक है। AD और BE हो गया, तो ये दोनों तो इक्वल हो गए। Now we are running towards, अब हम काम करना शुरू कर रहे हैं BE और CF को इक्वल कराने में, है ना। BE और CF के लिए इतना जल्दी से कॉपी कर लो सो that हम BE और CF को इक्वल करा सके, ठीक है सर। चलो I am erasing this, I am erasing this, I am erasing this. देखो BE तो इस ट्रायंगल में अवेलेबल है, BE इस ट्रायंगल में अवेलेबल है, इसको बना रहने दो। CF के लिए हमें, CF के लिए हमें या तो CFB लेना पड़ेगा या CFA लेना पड़ेगा, वो अपन ले लेंगे, ठीक है। चलो सर इसको अपन हटाते हैं, इसको हटा देते हैं, ओके ठीक है। तो ये सारा गया, इक्वेशन वन लिखी रहने दी मैंने, इसको भी हटा देंगे क्योंकि मुझे चाहिए एक ऐसा ट्रायंगल जिसमें BE आए, BE इसमें है और CF। तो CF के लिए बेटा CFB ले लो, वो ज्यादा सही है। तो सर CFB ले लेते हैं, इसको थोड़ा साइड में लिखते हैं CFB, ठीक है। चलो भाई CFB बनाया जाए। CFB कहाँ है? CFB, okay, C के जैसा है बिल्कुल, ठीक है, हाँ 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 ठीक है, ये हो गया अपना CFB, डन। लीजिए सर, देखो बेटा, this is C, this is F and this is B, ठीक है, डन। तो यहां एंगल बी पूरा आ रहा है बेटा, CFB में एंगल बी पूरा आ रहा है, मतलब ये एंगल 60 डिग्री होगा, दिस एंगल इज 60 डिग्री, ठीक है दोस्त। यस सर, यहां पे एरो लगा दिया, ये 60 डिग्री है, ठीक है, डन, ये लगा दिया, ठीक है सर, क्लैरिटी जरूरी है। नेक्स्ट CFB में ये वाला X है, ये X है बेटा, this is equal to X, तो इस पे अपन ने X लिख दिया, ठीक है सर। और पूरा CF बेटा 2x है, तो ये 2x लिख दिया, ठीक है, डन है, यस सर। ये भी x है, ये भी x है, ये भी 2x है, तो ये भी 2x है, तो इस पे भी डबल डैश लगा दो, लो भाई हो गया। एंगल साइड एंगल साइड से ये दोनों भी होगा, इन दोनों को जल्दी से करते हैं congruent in triangle इन ट्राइंगल, इसको अपन ऊपर रख देते हैं ना, इक्वेशन वन है ना, इसको यहां रख देते हैं, <clears throat> ठीक है। इसका नाम क्या रखे, BEC CFB, triangle BEC and triangle CFB and triangle CFB। जल्दी से इनका कॉन्ग्रुएंसी करा देते हैं साइड एंगल साइड से, साइड एंगल साइड, ठीक है बेटा। देखो EC इक्वल FB या CE equal BF, CE equal BF, ठीक है, CE is equal BF, ठीक है, CE is equal to, देखो BC is equal to, uh, CB। मेरी बात सुनना है, देखो दिक्कत होगी या नहीं तो, अगर तुम एंगल से B पे जा रहे हो टू एक्स यानी CB, तो इस एंगल से BC होगा, CB इक्वल BC, ठीक है, CB equal BC, CB equal BC common है ये, और लास्ट में angle ECB, angle ECB is equal to angle FBC। Okay, तो ये CE इक्वल BF ये हो गया ईच एक्स, यहां लिख देना ईच एक्स, ये दोनों एक्स है, फिगर में तो अपन ने बना के दिखाई दिया डाई उसकी मीडियन की वजह से। ये क्या हो गया, ये ईच टू एक्स, ये दोनों टू एक्स टू एक्स है, ठीक है सर। इसी के साथ we will end this question, क्योंकि सर अब यहां खत्म होने वाला है। Therefore by S A S, S A S rule of congruence, ठीक है, triangle this and this are congruent, BEC is congruent to triangle CFB, is congruent to triangle CFB, ठीक है। चलो इसके बाद CPCT निकाल लो भाई, तो यहां से CPCT निकालते हैं। बाय CPCT कौन से पार्ट्स इक्वल लेंगे बेटा? सर ये ले लेंगे, देखो ये BE will be equal to CF, BE is equal to CF, corresponding parts हैं sir, BE is equal to CF, this is equation number two and that's it, solve हो गया बेटा। देखो यहां लिख दो ये वाला, BE is equal to CF, ये इक्वेशन टू हो गई। दोनों इक्वेशन को ऐसे लिख सकते हैं कि सर AD भी BE के इक्वल है, CF भी BE के इक्वल है, तो तीनों इक्वल होंगे। Therefore AD equal BE equal CF, hence proved, खत्म। ठीक है, यही हमें प्रूव करना था कि तीनों डाय, तीनों मीडियंस इक्वल हैं, इक्विलेटरल triangles के तीनों मीडियंस इक्वल होते हैं, हैंस प्रूव्ड हो गया। चलो काफी टाइम लग गया इस क्वेश्चन में। <clears throat> डन, आगे चले, moving on to next question number two for today. चलो देखते हैं सर, इसको इरेज करते हैं, आई एम इरेजिंग दिस। ये रहा second question, if D is the mid point of hypotenuse AC of a right angle triangle. चलो भैया hypotenuse AC right angle triangle बनाओ पहले तो, ये अपन ने राइट एंगल ट्राइंगल बना लिया, ठीक है, डायगोनल एसी है भाई, ठीक है सर।
देखो भैया, अगर डायगोनल ए सी है तो बी एंगल पे, आ, राइट एंगल होगा, ऑब्वियस सी बात है, है ना। अगर डायगोनल है एसी, एसी तो 90 के जस्ट सामने होती, तो एंगल बी विल बी 90। अब इन्होंने ये कहा D is a point on hypotenuse of a right angle triangle, ठीक है, AC, D is the mid point. अच्छा, इनका मिड पॉइंट है डी, यहां रखते हैं मिड पॉइंट है इसका डी, तो this part will be equal to this part, और ये अपना डी हो गया, ये पॉइंट डी है, ठीक है। हमें प्रूव करना है BD is half A B, okay, BD जोड़ो, बीडी को ज्वाइन कर दिया, this we have to prove कि ये हाफ एडी है, ठीक है सर। <coughs> हमें प्रूव करना है ये वाला बीडी हाफ एसी है, इसका प्रूव करना है, हो जाएगा, नॉट अ बिग डील। देखो लिखते हैं सर यहां टू प्रूव, क्या प्रूव करना है sir, BD is equal to half A C, okay. इसके लिए तुम्हें कंस्ट्रक्शन, हाँ कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा, कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा दोस्त, तुम्हें कंस्ट्रक्शन तो करना पड़ेगा। देखो बताता हूं क्यों, सुनो, हम्म, ठीक है, हाँ होगा। तुम्हें यहां पर एक काम करना पड़ेगा और वो ये है कि बीडी के बराबर इसी को बढ़ा दो, बीडी के बराबर इसको बढ़ा दो, बीडी को एक्सटेंड कर दो और इसको इतना एक्सटेंड कर दो, इसको इतना एक्सटेंड कर दो बीडी को कि बीडी मान के चलो अगर अपन यहां एक्सटेंड कर रहे हैं, चलो बीडी को अपन ने आगे बढ़ा दिया ई तक, तो किस कंडीशन में बढ़ाएंगे? चल सर बीडी बराबर डीएफ, बराबर डीएफ, आप डीएफ बनाओ एक्स्ट्रा लाइन के बीडी के बराबर में डीएफ बन जाए, ठीक है, और इसको भी ज्वाइन कर दो, एफ और ए को ज्वाइन कर दिया, ठीक है सर, डन, ठीक है डन। अब ऐसा क्यों किया बताता हूं, सुनो। इसलिए किया कि हम डायरेक्टली बीडी को हाफ ऑफ एसी नहीं करा सकते, हमें ये एक्सटेंशन बनाना पड़ेगा। तो यहां कंस्ट्रक्शन लिखो पहले, कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन बोले तो you have to write what you are making extra, इस पूरे फिगर में एक्स्ट्रा क्या बना रहे हो। तो पहला काम हुआ एक्सटेंड बीडी, पहला काम हुआ सर एक्सटेंड बीडी। एक्सटेंड का मतलब है एक्स्ट्रा, उसको एक्स्ट्रा बनाओ, एक्सटेंड मतलब खींचो, extend BC to F, BC को बीसी नहीं BD, extend BD to F, BD to F, BD को एफ तक खींच लो, सच दैट, और ऐसे खींचो such that BD and DF are equal, BD and DF are equal. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा। उसके बाद हमें सेकंड पॉइंट लिखना है, join F A, join F A या ए एफ, join A F, देखो डन, यस सर। अब हमारे टारगेट पे आएँगे ये दो ट्राइंगल्स जिनको हम कॉन्ग्रुएंट कराएँगे बेटा। ये दो ट्राइंगल्स, ये दिख रहा है, ये ट्राइंगल, ये हमारे टारगेट पे आ जाएगा, ये और ये। लो भाई, ये दोनों ट्राइंगल्स हमारे टारगेट पे आ गए। टारगेट बोले तो अब हमें इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट कराना है और इजीली करा भी देंगे, कोई बड़ी चीज, बड़ी डील नहीं है। ठीक है सर, इन दोनों को अपन कॉन्ग्रुएंट कैसे कराएँगे बेटा? साइड एंगल साइड से। देखो this is equal to this, this is equal to this, और एंगल वर्टिकली अपोजिट एंगल, ये दोनों इक्वल है, तो साइड एंगल साइड से हो जाएगा। ठीक है, डन है, यस सर। तो चलो इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट कराते हैं। इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट कराने के लिए वैसे तो मैं नहीं चाहता कि बनाऊँ, बट बनाना तो पड़ेगा बेटा, तो अलग बना लेते हैं सर। ठीक है, यस सर। लो भाई ये बना दिया दिस। चलो ये हो गया अपना C D B, C D B, and ये हो गया सर अपना एफ डी ए। अब कई बच्चे नाम ही गलत पढ़ेंगे, सी डी बी और एफ डी ए गलत है। सी से अगर इसका नाम शुरू कर रहे हो तो इसका ए से शुरू होगा, ये बात ध्यान रखो। ठीक है सर, ये दोनों एंगल वर्टिकली अपोजिट एंगल है, दिस इज इक्वल टू बेटा this and this is equal to this, side angle side से इनको करा दो कॉन्ग्रुएंट। ठीक है, चलो इनके ट्राइंगल के अपन ने बना तो दिए ही हैं, अब इनके कॉन्ग्रुएंसी और करा देते हैं। चलो यहां लिखते हैं in triangle, in triangle C D B, अगर इसका नाम सी डी बी बोल रहे हैं तो इसका नाम, इसका शुरू होगा ए से, A D F, and triangle A D F. ठीक है सर, साइड एंगल साइड का स्ट्रक्चर बना लो, एस ए एस। ठीक है, side C D is equal to A D, C D is equal to A D. Sir ये कैसे दिया है, सी डी इक्वल ए डी, अरे D is a mid point यार, डी अपन को मिड पॉइंट दिया था, है ना, D is a mid point of A C, given, एक तरह से आप कह सकते हो गिवन कि हाइपोटेन्यूज का मिड पॉइंट था। दूसरा B D equal F D, B D, B D equal F D, ठीक है sir, B D equal F D, ठीक है, यहां लिखेंगे B D equal F D, done. ये कैसे है सर, ये कैसा है बताता हूं सर। बी डी और एफ डी इक्वल हमने बनाए थे, तो अपन लिखेंगे by construction, by construction angle C D B A D F, vertically opposite angle, angle C D B is equal to angle A D F, तो ब्रैकेट में लिखेंगे वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स। तो सर जी ये तो हो गए हमारे congruent, therefore by S A S rule triangle C D B is congruent to triangle ADF, ठीक है। अब इनके कॉन्ग्रुएंसी से हुआ क्या, इनकी कॉन्ग्रुएंसी से हमें एक फायदा हो गया, और वो फायदा क्या है सर? दैट फायदा इज <clears throat> मतलब दो तीन फायदे हो गए, एक फायदा नहीं, काफी कई फायदे हो गए, अभी बताता हूं क्यों, सुनो। फायदा नंबर वन ये है सर, गौर से सुनिएगा, कि हमने दिस इक्वल दिस करा लेना है, है ना, दिस इक्वल दिस, ये कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स है ना बीसी और एफ, ये दोनों इक्वल करा सकते हैं सीपीसीटी से, और एंगल्स भी इक्वल करा सकते हैं, काफी चीजें इक्वल हो जाएँगी, ठीक है, काफी चीजें हम कह सकते हैं कि इक्वल हो जाएँगी, ठीक है सर। <clears throat> अगर इसको हम्म, अपन को कराना है B D is half A C, ठीक है, B D is half A C, ठीक है, B D will be half F, okay. अब आई बात समझ में, अब आ गई बात समझ में, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, थोड़ा देर लगी मुझे समझने में, गलत नहीं है, सही करा अपन ने, कोई दिक्कत नहीं है सर। यहां से अपन सीपीसीटी निकालेंगे, चलो सीपीसीटी निकालते हैं। By CPCT, by CPCT we can say that इन दोनों के सिमिलर या कॉन्ग्रुएंट होने की वजह से हम कह सकते हैं सर ये वाला और ये वाला इक्वल एंगल है ना, we can say that equal है, ठीक है भाई। तो नंबर वन सबसे पहले तो अपन C B equal F A लिखेंगे, C B is equal to F A. Number two we can say that, number two we can say that sir BCD, angle BCD, BCD तबीयत सही नहीं है बेटा इसीलिए थोड़ा स्लो बोल रहा हूं मैं, BCD is equal to FAD, angle FAD, ठीक है सर, इतना काफी है, इसको भी कर सकते हैं, this will become equal to this, ये भी हो सकता, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है सर। ये इंपॉर्टेंट चीजें जो हमें निकल के आई हैं अभी हाल, वो हम पहले लिखेंगे यहां, पहले हम यहां लिख लें, ठीक है, इनको लिख लिया यहां सर, डन बेटा। अब इसको कर दो इरेज, अब इनका काम हो गया तमाम, ठीक है सर। <clears throat> अब सुनो, बस खत्म हो रहा है, खत्म होने वाला है, बहुत इजी है। अब हमें एक और कॉन्ग्रुएंसी करानी पड़ेगी, और इस बारी हमें जो कॉन्ग्रुएंसी करानी है वो अलग ट्राइंगल्स हैं थोड़े से, ठीक है, थोड़े से अलग ट्राइंगल्स है, बताता हूं देखो। अब हमें कराना है सीबीए, ट्राइंगल बनाते हैं हम, ट्राइंगल सीबीए, ये ट्राइंगल, ठीक है बेटा, और ये ट्राइंगल, इन दोनों ट्राइंगल को हमें कराना है कॉन्ग्रुएंट। अब कैसे कराएँगे देखो बताता हूं, हो सकता है अपन को और सीपीसीटी लेना पड़े अभी पीछे वाले से। देखो सुनो, <coughs> इसका नाम है सी बी ए और इसका नाम है बी ए एफ, ठीक है, एफ ए बी, ठीक है। अब दोनों बना लिए अपन ने, क्या क्या इक्वल है सर? ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट अभी हम इक्वल करा के आए सीपीसीटी से, देखो सी बी इक्वल एफ है, ठीक है सर। ये दोनों पार्ट गौर से सुनना बेटा, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट कॉमन है, कॉमन है। अब हम ऐसा क्या करें, सोचना कि ये दोनों इक्वल हो जाए सर, ये वाला और ये वाला एंगल इक्वल हो जाए। बताएँ, इसके सीपीसीटी से होगा इस एंगल से, इस एंगल ने खेल कर दिया, बताता हूँ क्या। इसको पहले अपन साइड में कर लेते हैं, और इस एंगल ने खेल कर दिया। अभी तो मैं इस एंगल का खेल बताता हूँ, ऑल्टरनेट एंगल्स का प्रूविंग दिया उसने, देखो ठीक है, बताता हूँ तो मैं अब भी हाल बताता हूँ, देखो सुनना। हाँ भाई, दो लाइंस जा रही, बीसी और ये, ठीक है, और इसको जोड़ दिया अपन ने ऐसे। I am sorry, I am sorry, nature's calling कभी भी हो जाती है, और मेरी अभी तबीयत भी ठीक नहीं है थोड़ी सी, इसीलिए ज्यादा छींकें आएँगी। तो भैया ये दोनों पैरेलल है और ये लाइन हमने जोड़ दी, पैरेलल नहीं है सॉरी, ये दोनों नॉर्मल लाइन है, ठीक है, ठीक है सर। ये दोनों एंगल्स अभी अपन इक्वल करके आए, ये दोनों एंगल्स देखो बीसीडी एफएडी, बीसीडी एफएडी यहाँ लगाओ। अगर ये दोनों एंगल्स आपको देख सकते हो आप, ये दोनों एंगल्स हैं ऑल्टरनेट एंगल्स। पहली बात ये दोनों एंगल्स हैं ऑल्टरनेट, ऑल्टरनेट के साथ अगर इक्वल भी है तो फिर पैरेलल लाइंस की वजह से इक्वल है, है ना। फिर किसकी वजह से इक्वल है सर? फिर ये पैरेलल लाइंस की वजह से इक्वल है। बात समझ में आ रही है? यस और नो? यस सर। बेटा फिर बोल रहा हूँ मैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो अपन को लिखना पड़ेगा पूरा, ठीक है, अपन लिखेंगे अभी पूरा, टेंशन ना लो। तो इसको हटा देते हैं अपन, यहाँ रख देते हैं साइड में। ओके देखो इन दोनों को लिखते हैं जरा, BCD, angle BCD is equal to angle FAD. जरा बीसीडी को थोड़ा एक्सटेंड करके लिखो, बीसीए लिख दो डी की जगह, है ना, बीसीए लिख दो, ठीक है सर। इसको लिख सकते हैं अपन एंगल बीसीए, एंगल वही है बस थोड़ा सा नाम में चेंज हो गया। एफएडी, एफएडी को एफएसी लिख दो, ठीक है सर, एफएसी लिख दिया, एंगल एफएसी। अब ये दोनों एंगल्स क्या हैं? <clears throat> They are they are alternate angles. पहली चीज तो ये ऑल्टरनेट एंगल्स है, जेड बना रहे हैं, alternate angles and equal also, and equal also. Alternate angles equal तभी होते जब लाइंस पैरेलल होती। तो इन दोनों से अपन क्या कह सकते हैं? इन दोनों से हम कह सकते हैं देयरफॉर इन दोनों एंगल्स को बनाने वाली लाइंस इक्वल है। ये दोनों लाइंस पैरेलल है, sorry, BC is parallel to AF.
BC is parallel to AF. तो सर ये लाइंस तो पैरेलल प्रूव हो गई, ठीक है सर। अब ये लाइन अगर पैरेलल प्रूव हो गई तो यार एक बात बताओ, <clears throat> ये लाइन और ये लाइन पैरेलल है, ये इसको ट्रांसवर्सल का काम कर रहा है, तो सर ये जो सी है, ये जो बी है, ये जो अपना ए है और ये जो अपना एफ है, गौर से सुनना, सी बी ए एफ, अगर ये दोनों लाइंस पैरेलल हो गई तो सर इन दोनों एंगल्स का सम तो 180 डिग्री होगा, क्योंकि ये को इंटीरियर एंगल्स बना रहे हैं। सही बात है भाई, बिल्कुल सही बात है। एक एंगल हमें ये वाला 90 डिग्री दिया है सर, तो ये कितना होगा, ये भी 90 डिग्री होगा, ये भी 90 होगा। देखो angle C B A plus C B A plus F A B, angle F A B is equal to 180 and the reason we will write is co-interior angle बेटा, को-इंटीरियर एंगल, ये को-इंटीरियर एंगल से पैरेलल वाले। CBA ये 90 हमें ऑलरेडी दिया है क्योंकि एक राइट एंगल ट्रायंगल था, हाइपोटेन्यूज था, तो ये राइट एंगल ट्रायंगल था भैया, तो यहां अपन ने लिख दिया ये 90 है ही, plus angle FAB is equal to 180। 90 उधर गया तो एंगल FAB आ गया 180 माइनस 90 दैट इज 90, तो FAB एंगल भी 90 आ गया, ये भी 90 आ गया। तो इस हिसाब से हमें ये दोनों एंगल इक्वल मिले 90 90 ईच, ये दोनों एंगल हमको इक्वल मिल गए 90 90 each. Getting my point? Yes sir. ठीक है, चलो बनाना पड़ेगा, ये 90 है इक्वल, ये 90 है इक्वल, पर बनाना क्यों है सर, रीजन है उसका, बताता हूं भाई। हमें ये दोनों कॉन्ग्रुएंट कराना है ना, इसीलिए बनाना पड़ेगा। इसको तो भैया यहीं रखो क्योंकि ये तो सबसे इंपॉर्टेंट वाला फिगर है। ठीक है सर, इसको यहां रख देते हैं। चलो शुरू करते हैं इन दोनों की कॉन्ग्रुएंसी। ठीक है, let us work upon the congruency of these two triangles. ठीक है सर, ये एक एक चीज जो लिखी है ना, ये सारा चीज बेटा आपको लिखनी है एग्जाम में अगर आ गया क्वेश्चन तो। ठीक है, डन सर। <clears throat> ओके चलो भाई, in triangle CBA FAB, triangle ABC लिखते हैं इसको, ABC and BAF and triangle BAF। ठीक है बेटा, ये साइड एंगल साइड से हो रहा है। ठीक है, side angle side, this side equal this side, CB equal FA। दूसरा एंगल, एंगल 90 90, एंगल CBA या एंगल ABC, ABC तो BAF is equal to angle BAF, ये दोनों 90 90 हम प्रूव कर चुके हैं। ठीक है, side side BA equal AB दोनों कॉमन है बेटा, BA is equal to AB, ये दोनों कॉमन है। ठीक है, तो ये क्या है, ये है सीपीसीटी का नतीजा भाई, सीपीसीटी का नतीजा है। ये क्या है, <clears throat> ये अपन ने इसको इक्वेशन, चलो इसको छोड़ो, इसको कुछ ना लिखो यार, वो तो इजी है, और ये कॉमन है, ठीक है, डन है सर? यस सर। इससे हुआ क्या, इससे साइड एंगल साइड से हमने दोनों को करा लिया congruent by S A S rule of congruency, of congruence, triangle are congruent, triangle ABC is congruent to triangle BAF। इससे हुआ ये बेटा, इससे हुआ ये कि हम सीपीसीटी से इन दोनों साइड्स को इक्वल कह सकते हैं, CA is equal to FB, है ना। तो we can say that CPCT by CPCT by CPCT AC is equal to BF, AC is equal to BF। तो ये चीज जब आ गई, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज आई। अब सुनो क्यों, हमें BD is equal to AC चाहिए, हाफ AC, तो AC को यहीं बचा लो। BF देखो अच्छे से, BF, BF को हम लिख सकते हैं BD plus DF, BF को हम लिख सकते हैं AC is equal to BD plus DF, और BD और DF दोनों इक्वल है। देखो कंस्ट्रक्शन में BD और DF equal है, तो BD और DF दोनों की जगह हम BD BD लिख सकते हैं। BD की जगह BD लिखो, DF की जगह भी हम BD लिख सकते हैं, क्योंकि BD और DF दोनों इक्वल हैं, is equal to AC, AC is equal to two BD और टू टाइम्स BD, टू इधर आएगा, हाफ AC हो जाएगा, इज इक्वल टू BD। और बेटा हमको यही प्रूफ करना था कि BD is equal to half AC, BD is equal to half AC, BD is equal to half AC, hence proved, hence proved. लो भाई हो गया, है ना। लेंदी तो है, बड़े क्वेश्चंस हैं बेटा, इसीलिए टाइम भी लगेगा बड़ा बड़ा। डन, यस सर। चलो moving on to next third question of this session. Hmm, third question पे चलते हैं। चलिए इसको इरेज करते हैं, हम इरेजिंग दिस, <clears throat> और ये रहा question 3। If the bisector of the vertical angle of a triangle bisect the base, ठीक है, bisector of the vertical angle, vertical angle का मतलब होता है एक तरह से आप कह सकते हो टॉप वाला, बिल्कुल ऊपर वाला, ऊँचा वाला एंगल, ठीक है। ट्राइंगल का ये टॉप है और ये नीचे बेस एंगल्स बोलते हैं। वर्टिकल एंगल ये है, वर्टिकल एंगल, ठीक है। Vertical angle, bisector of vertical angle, इस एंगल का बाइसेक्टर, गौर से सुनिएगा, इस एंगल का बाइसेक्टर मतलब इस एंगल को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करने वाली लाइन, जैसे ये दोनों इक्वल हो गए, ठीक है, तो ये बाइसेक्टर कहलाएगी बेटा। लेट अस से ये ए है, तो A D will be the bisector of this angle, ठीक है।
The bisector of the vertical angle of a triangle bisect the base, base को भी बाइसेक्ट कर रहा है। मतलब ये जो एडी आई वो एंगल ए के दो इक्वल पार्ट्स तो करके आई, साथ ही साथ बेस पे जैसे ही गिर रही तो बेस को भी दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, that is BD equal CD, है ना, बेस को भी दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। Prove that the triangle is isosceles, triangle isosceles है, ये प्रूव करना है। इजी है बेटा, इजी है, ये सच्ची में बहुत इजी है। कैसे इजी है बताओ, कैसे करेंगे इसको? <coughs> How we will do this? तो सर बात ऐसी है कि अगर हमने, अगर हमने ए बी और ए सी ये दो साइड्स इक्वल करा दी तो ये आइसोसेलेस प्रूव हो जाएगा, है ना। अगर हमने टू प्रूफ, यहां लिखेंगे बेटा टू प्रूफ, ठीक है। अगर हमने गौर से सुनिएगा ए बी इक्वल ए सी करा दिया तो ये आइसोसेलेस ट्राइंगल प्रूव हो जाएगा। अब कई बच्चे कहेंगे कि सर हम एक काम करते हैं, इस ट्राइंगल के दो पार्ट्स कर लेते हैं, ठीक है, जो तुम्हें दिखेगा तुम वही बोलोगे कि सर हम इस ट्राइंगल का ये वाला पार्ट कर लेते हैं और ये वाला पार्ट कर लेते हैं, ठीक है सर, और इन दोनों को करा देते हैं कॉन्ग्रुएंट। बेटा देखो जरा कॉन्ग्रुएंट करा पाओगे, अच्छे से देखना और बताओ क्या यहां पर कॉन्ग्रुएंसी पॉसिबल है, करा पाओगे क्या? अगर मैं आपसे कहूं कि यहां कॉन्ग्रुएंसी पॉसिबल नहीं है तो कैसे करोगे फिर इसको? अब बात ऐसी है कि बच्चों का दिमाग कैसे चलेगा, सुनना, बच्चों का दिमाग, आपका दिमाग कहां तक जा सकता है। देखो आप कहोगे कि सर देखो पहले गलत चीज करके दिखाऊं मैं तुम्हें, जो तुम लोग गलत कर सकते हो, ठीक है, पहले गलत वाला बताऊंगा तभी तो मैं सही वाला बता पाऊंगा कि भैया सही ऐसे करना है। पहले गलत गलती बताऊं आपकी कि आप कहां गलती करोगे, ठीक है। तो पहले उसकी बात कर लेते हैं कि the mistake you will do, अरे भाई ओके सुनो मेरी बात सुनना। आप कहोगे कि सर तीन चीजें चाहिए ना इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट करने के लिए, हम कॉन्ग्रुएंट कर लेंगे और A B is equal to A C बोल देंगे, हमारा सॉल्व हो जाएगा आइसोसेलेस। ठीक है, आपकी बात बिल्कुल सही है। ए बी और ए सी कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स हो जाएंगे कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स के, सीपीसीडी से इक्वल हो जाएंगे, बिल्कुल सही। कॉन्ग्रुएंट कराओ जरा, चलो कराते हैं, ठीक है। अब आप कहोगे सर देखो कॉन्ग्रुएंट कराएं हम आपको, देखो अभी अभी, अभी कराते हैं, देखो ए डी सी। सुनो आप कहोगे सर देखो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल है क्योंकि एंगल बाइसेक्टर है, है ना, एडी एंगल बाइसेक्टर है, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल तो इक्वल हो जाएगा, दो इक्वल पार्ट्स में ही तो बाइसेक्ट होता है। हमने कहा ठीक है बिल्कुल सही बात है। फिर आप कहोगे सर देखो ये वाली और ये वाली साइड इक्वल है, बिल्कुल सही बात है। आप कहोगे सर ये वाली और ये वाली साइड इक्वल है क्योंकि ये कॉमन है, बिल्कुल सही बात है। अब जरा क्राइटेरिया देखो सर, ये हुआ एंगल फिर ये हुई जो जो इक्वल साइड दी है ना, ये दोनों इक्वल साइड दी, तो ये हुई सर एक साइड, फिर जब मुड़ के यहाँ आए तो ये भी एक साइड, ठीक है। तो या तो आप इसको पुकारोगे एंगल साइड साइड या साइड साइड एंगल। देखो भैया ए एस एस और एस एस ए दोनों ही कॉन्ग्रुएंसी नहीं होती। तुम कहोगे सर देखो एंगल इक्वल एंगल एक चीज इक्वल है, साइड इक्वल साइड दूसरी चीज इक्वल है, साइड इक्वल साइड तीसरी चीज इक्वल है। सर तीन तीन चीजें इक्वल तो हो गई। बेटा इक्वल होना जरूरी है, इक्वल होना मैं मानता हूँ जरूरी है कि तीन चीजें इक्वल हो, लेकिन एक क्राइटेरिया में, एक प्रॉपर मेथड में, एक प्रॉपर फॉर्मेट में इक्वल होनी चाहिए। साइड साइड एंगल या एंगल साइड साइड होता ही नहीं है, तो ये कॉन्ग्रुएंसी हो ही नहीं रही। तो ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट नहीं हो सकते अपने एज ऑफ नाउ। फिर क्या करेंगे, तो यहाँ पर यार तुम्हें थोड़ी खुराफात चलानी पड़ेगी। क्या खुराफात, सुनो, यहाँ बेटा तुमको एक काम करना पड़ेगा, तुमको ये काम करना पड़ेगा कि यहाँ पर ए डी को आगे भेजो, थोड़ा सा इसको छोटा कर दूँ यार, है ना, थोड़ा बड़ा सा ट्रायंगल लग रहा है, ठीक है। ए डी को थोड़ा आगे खींच दो सर, लीजिए खींच दिया आगे, लो खींच दिया। अब कितना आगे खींचना है, ए डी को इतना आगे खींच दो, इतना एक्सटेंड कर दो बेटा, ए डी, ए डी को इतना एक्सटेंड कर दो कि ये अपन को ए डी के ही बराबर मिल जाए। मैंने क्या बोला सुनो बताता हूँ। एक्सटेंड ए डी, जो ए डी बन रही है उसको एक्सटेंड कर दो डी ई तक, ये डी ई तक एक्सटेंड हो गया। और ऐसे एक्सटेंड करो कि दिस यानी ए डी और डी ई बराबर हो जाए, जितना ए डी है उतने ही लाइन डी ई बना दो। ठीक है सर, बना दी। अब क्या करेंगे सर, अब क्या करेंगे सर, गौर से सुनना, गौर से सुनना मेरी बात, ठीक है, बना दी। अब ई से सी को ज्वाइन कर दो, ई से सी को ज्वाइन कर दो, ओके। बस इतना अगर तुम्हारा दिमाग चल गया फिर तो तुम याद रखोगे, फिर तुम फिर नहीं भूल पाओगे। इतना अगर तुम्हारा दिमाग चल गया, देखो सुनना मेरी बात, गौर से सुनो, देखो हमारा टारगेट अब चेंज हो गया है। अब our target is, our target is this, ये वाला ट्रायंगल, ये ट्रायंगल और बेटा ये ट्रायंगल इस बार अपना टारगेट है। These triangles are our target, ये ट्रायंगल्स टारगेट है, इन दोनों को कराओ कॉन्ग्रुएंट, ठीक है। नाम का खेल है बेटा, नाम का खेल है, मैं फिर बोल रहा हूँ, खेल नाम का है। नाम, इसका नाम कैसे करेंगे, देखो बी डी ए, तो इसका नाम आएगा सी डी ई। ध्यान रखना, मैं बोल रहा हूँ triangle B D A, B D A and triangle C D E, C D E, B D A C D E, ठीक है सर। दोनों साइड एंगल साइड से हो रहा है क्योंकि ये दोनों एंगल्स भी इक्वल है, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, ठीक है। बी डी इक्वल सी डी पहली बात, मैं अलग नहीं बना रहा हूं बच्चों, बी डी इक्वल सी डी ये पहली बात। दूसरी बात, angle B D A angle C D E, angle B D A, angle B D A is equal to angle C D E, vertically opposite angles, ठीक है sir. Next sir, A D equal D E, A D equal D E, A D equal D E, ये हमने कंस्ट्रक्शन से ड्रॉ करा था, कंस्ट्रक्शन है ना, लिखा नहीं है वैसे अपन ने, ये गिवन है, ये गिवन है, ये लिखना चाहिए था अपन को, लिखा नहीं है यार, इनकम्प्लीट सा लग रहा है ये अब मुझे क्वेश्चन, मतलब सोल्यूशन, मैं जब पूरा नहीं लिखता ना तो मुझे गुस्सा आती है। तो यहां अपन लिखते हैं कंस्ट्रक्शन, जो हमने कंस्ट्रक्शन किया वो लिखना जरूरी है क्योंकि बिना कंस्ट्रक्शन के लिखे आप कैसे कुछ काम कर सकते हो, लिखना जरूरी है ना। अपन ने क्या करा, अपन ने एडी को आगे खींच दिया था, तो यहां लिखेंगे extend AD, extend AD to E, AD को ई तक एक्सटेंड कर दिया, such that AD equal ED, AD और ईडी इक्वल हो जाए, एडी और ईडी इक्वल हो जाए, ठीक है, <clears throat> डन, ओके सर। तो एडी और ईडी लिखेंगे इसको, ठीक है, एडी और ईडी लिखेंगे बेटा इसको, डीई नहीं ईडी, ईडी, ठीक है, डन। तो ये हो गया भैया साइड, ये हो गया एंगल और ये हो गया साइड। भैया S S, by S A S rule, by S A S rule we can say that triangle this and this are triangle B D A is congruent to triangle C D E. अब जब ये कॉन्ग्रुएंट हो गए तो अब हम गौर से सुनिएगा, अब जब कॉन्ग्रुएंट हो गए तो अब हम खेल करना शुरू करेंगे और अब हमें, अब मुझे बनाना पड़ेगा बेटा फिगर ये। चलो ये बना लिया और ये बना लिया, ठीक है, ये दोनों बना लिए। सुनना मेरी बात, अगर अब मैं इन दोनों में, इन दोनों में अगर मैं तुमसे कहूं बेटा ये वाला एंगल किसके इक्वल होगा तो इसके इक्वल होगा, सीपीसीटी से, ध्यान रखना। हाँ सर, इनका नाम लिखो, ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा, BAD, angle BAD is equal to angle CED, angle CED, CPCT. सुनो, BAD CED इसके बराबर हो जाएगा सीपीसीटी से। क्लियर है? यस सर। अब मेरी बात सुनो, अब जब ये चीज क्लियर हो गई तो अब थोड़ा और क्लियर कर लो। अब इस ट्रायंगल पे नजर मारो, एईसी, एईसी पे नजर मारते हैं सर, ट्रायंगल एईसी, ठीक है, A E C, this is A, this is E and this is C. सुनते जाना मेरी बात बच्चों, गौर से सुनो। ये दोनों एंगल इक्वल थे, इनको अगर मैंने x और x माना तो ये दोनों एंगल इक्वल थे। क्यों इक्वल थे तो मैं समझा देता हूं, क्योंकि हमें दिया गया था bisector of angle A, top का बाइसेक्टर मतलब this and this will become equal, bisector था एडी, बाइसेक्टर था दिस एंड दिस इक्वल। फिर ये एंगल और ये एंगल इक्वल बने तो इस पे भी एक्स लिखना पड़ेगा, है ना, ये भी एक्स होगा, फिर ये एक्स तो ये भी एक्स। अब ये एंगल कितना है, इस, इस, इस पोर्शन को बना रहा हूं मैं ए ई सी, ये एंगल एक्स है सर, यहां लिखते हैं ये एंगल है एक्स। ये एंगल कितना है बेटा, ये एंगल, ये एंगल भी एक्स आया, अभी आ गया, ठीक है सर। अब बेटा अगर, अगर ये ट्रायंगल में दो एंगल इक्वल हैं तो फिर उनके अपोजिट साइड्स भी इक्वल होंगे, बिल्कुल होंगे सर, है ना। एंगल्स अगर इक्वल हैं तो इनके अपोजिट में साइड्स, इसके अपोजिट में ये वाली साइड है ना, और इसके अपोजिट में ये वाली साइड इक्वल होंगे। यस सर, तो हमें समझ में आ गया AC and EC will be equal. क्यों? अब गौर से सुनना, एंगल, गौर से सुनना मेरी बात, angle BAD is equal to angle CAD, ये तो दोनों एंगल इक्वल थे ही बाइसेक्टर की वजह से, and angle BAD, BAD will be equal to CED, ये सीपीसीटी से हो गए। तो सर इनके द्वारा, इनके द्वारा हम कह सकते हैं कि ये दोनों भी इक्वल होंगे। क्यों होंगे इक्वल? क्योंकि CAD BAD के इक्वल, CED BAD के इक्वल, तो हम कह सकते हैं therefore angle CAD is equal to angle CED, है ना बेटा। अब हम देखेंगे इन ट्राइंगल, पूरा लिखूंगा मैं बेटा, इन ट्राइंगल ACE, ACE, ठीक है, in triangle ACE angle EAC, angle EAC is equal to angle AEC, angle AEC, ठीक है भैया, ये दोनों एंगल इक्वल हो गए। Therefore by theorem sides will be equal, है ना, sides opposite, sides opposite to equal angles are also equal. अगर कोई ट्रायंगल में इक्वल एंगल्स हैं तो उनके सामने वाली साइड्स भी इक्वल होंगी। Sides opposite to equal angles are also equal, ये थ्योरम लिख दिया मैंने, ठीक है। सो इस हिसाब से इसके सामने ई ए सी, इसके सामने साइड है EC is equal to, इसके सामने साइड है AC, ठीक है। इक्वेशन नंबर बना लो, 2 बना लो, 3 बना लो, जितनी बनानी, ठीक है सर। ये दोनों जो हमने अभी बच्चा अभी यार कॉन्ग्रुएंट कराए, इन दोनों में हमने इसको और इसको सीपीसीटी ले लिया था, साथ ही साथ इसको भी ले लेंगे बेटा, इसको A B will be equal to EC, है ना, ये भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा इन दोनों ट्राइंगल्स में। इसकी बात कर रहा हूं और इसकी बात, इन दोनों में ये दोनों भी कॉन्ग्रुएंट इक्वल हो जाएंगे, ए बी इक्वल ई सी। तो सीपीसीटी से यहां अपन ये भी लिख लेते हैं ए बी इक्वल ई सी, ये भी सीपीसीटी से लिख लेते हैं। ओके, ये इक्वेशन वन बना लेते हैं। बस इक्वेशन वन और इक्वेशन टू अच्छे से देखो। इक्वेशन वन है, इक्वेशन वन है इन दोनों ट्राइंगल में this and this will equal, A B equal EC, ठीक है, सीपीसीटी से हुआ था ये A B equal EC. Equation two में था, इक्वेशन टू में था एसी इक्वल ईसी, ये देखो AC equal EC, isosceles triangle proof कर दिया था ना इसको, तो AC equal EC, AC is equal to EC. अब इन दोनों ट्राइंगल्स, इन दोनों लाइंस में ए बी ईसी के बराबर, एसी ईसी के बराबर, तो ए बी और EC equal, A B will be equal to AC. यही हमको प्रूव करना था कि अगर ये दोनों साइड्स प्रूव हो गई इक्वल तो ये ट्राइंगल आइसोसेलेस है, तो we can say that therefore triangle ABC जिसमें दो साइड्स इक्वल आ गई इज एन आइसोसेलेस ट्रायंगल। ठीक है बेटा, लो सामने से हट जाता हूं सो दैट आप इसको अच्छी तरह से कॉपी कर सको। डन है, बिल्कुल डन है सर, 110% डन है। सो 23 क्वेश्चन इज 100% कंप्लीटेड। Now moving on to next question. ठीक है दोस्त, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं सर। चलो moving on to next question now. So let us see कितने अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लेकर आता है, इजी आता है या टफ आता है, लेट अस सी। चलो लेट अस सी, मैं कह रहा हूं लेट अस सी। ठीक है, चलो आगे चलते हैं सर। <coughs> ठीक है, इसको इरेज करता हूं, I am erasing this. Question number fourth या ट्वेंटी फोर्थ। ओ भाई इसमें तो बहुत सारे पार्ट्स हैं, लेकिन अच्छा क्वेश्चन होगा, मुझे पूरी फीलिंग आ रही है। ABC and DBC are two isosceles triangle on the same base BC and vertex. Okay, पहले क्वेश्चन समझते हैं। देखो ABC same base BC के ऊपर बना है कौन सा ट्रायंगल, ट्रायंगल ABC। ठीक है, ये ट्रायंगल ABC बेस बीसी के ऊपर बना है। अरे भाई सही सही बन जाओ। ठीक है, गौर से सुनना जी सर। बेस बोल दिया इनने बीसी तो और आइसोसेलेस है, जैसे ही अपन ने बेस बीसी सुना आइसोसेलेस में ये इक्वल हो जाएंगे। ठीक है सर, एक और दिया इक्वल, एक और दिया, एक ट्रायंगल है डीबीसी, डीबीसी ये वाला ट्रायंगल भी दिया भैया आइसोसेलेस है और इसका बेस भी बीसी है, और ये भी अपन को आइसोसेलेस दिया। अगर इसका भी बेस बीसी है तो बेटा ये वाला और ये वाला इक्वल है, ये इक्वल ना देके भी तुम्हें इक्वल निकालना पड़ेगा। ठीक है सर, निकाल लिया। अब बताओ AD is extended to intersect, ठीक है, बीपी बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, एडी को बढ़ाया तो डीपी बन गया, ठीक है, बन गई सर। आगे क्या करें, ट्रायंगल एबीडी और एसीडी को बनाओ। अरे हो गई यार, ये तो कॉन्ग्रुएंट हो गया। देखो ट्रायंगल एबीडी, ये वाला ट्रायंगल बेटा, ये वाला, ये एबीडी, ठीक है, चलो बनाते हैं सर एबीडी, चलो एबीडी ट्रायंगल बनाते हैं सर।
ये हो गया एबीडी, ठीक है सर, ओके। अरे बन जाना भाई। और ये हो गया ए बी डी हो गया ए सी डी, ये हो गया ए सी डी, ठीक है सर, डन। <clears throat> देखो ए, ए बीच में दोनों के लिए रख दे, लिख देता हूं, ए हो गया दोनों के लिए, ये हो गया बेटा डी, और A B D this is B and A C D. अब सुनना मेरी बात, पहली चीज तो this was equal to this, दूसरी चीज this is equal to this, देख लो मैंने बना दिया है। और तीसरी चीज बेटा ये तो ये कॉमन है, ये साइड एडी दोनों में आ रहा कॉमन है, साइड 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 से ये हो गया कॉन्ग्रुएंट, फर्स्ट वाला कंप्लीट, ठीक है, दिस इज फर्स्ट। कराएँगे अपन, टेंशन नहीं लो, ओरल नहीं छोड़ना है कोई भी क्वेश्चन, ठीक है। इन ट्राइंगल पूरा एबीडी पूरा लिखेंगे criteria, in triangle ABD and ACD and triangle A C D, A B equal A C, number one side का equal, A B equal A C, फिर ए डी इक्वल ए डी, नहीं इसको लिख देते हैं पहले, डी बी इक्वल डी सी, हाँ डी बी इक्वल डी सी, ये दिया नहीं गया अपन को लेकिन इनडायरेक्टली बता दिया गया। देखो जब आपसे कहा जाए कि एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है एबीसी, उसका बेस बीसी है, बस समझ जाना बेस बीसी है ना, बाकी दो साइड्स इक्वल होंगी, खत्म, आइसोसेलेस है और बेस बीसी है। चलो लास्ट, लास्ट है एडी इक्वल एडी जो कॉमन है, एडी इक्वल एडी जो कॉमन है। रीजन लिखेंगे बेटा, रीजन लिखने पड़ेंगे, so we will write the reasons. AB equal AC क्यों है? Triangle ABC is isosceles, ठीक है sir, bracket close. BD equal DC क्यों है? BD equal DC, DB equal DC, sir DBC is an isosceles triangle, triangle DBC is isosceles. Next, ये दोनों कॉमन है, ठीक है, हो गया proof. Therefore by S S S rule, by S S S rule triangle ABD is congruent to triangle ACD। ये हो गया प्रूफ, ठीक है, एबीडी और एसीडी प्रूफ हो गया, ठीक है। इसके प्रूफ से क्या हम इन दोनों एंगल्स को इक्वल कह सकते हैं? कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं, they will be equal by CPCT, बिल्कुल कह सकते हैं सर। तो हम यहां लिखेंगे देयरफॉर बाय सीपीसीटी, अभी इसका काम आएगा इसीलिए ये सीपीसीटी से इक्वल करा रहा हूं मैं, और भी चीजें हो सकता करानी पड़े, फिलहाल ये करा लेते हैं। BAD is equal to CAD, angle BAD is equal to angle CAD, ठीक है सर, डन।
ये याद रखना। ये बीएडी और सीएडी बेटा अपन यहाँ पर मार्क कर लेंगे, this angle is equal to this angle, ठीक है सर। इतना कॉपी कर लो, फिर अपन दूसरे पार्ट पे चलें, है ना, वो भी इजिली हो जाएगा, नॉट अ बिग डील, ठीक है सर। मूविंग ऑन, <clears throat> इसको इरेज करते हैं sir, I am erasing this, ठीक है। अब चलते हैं दूसरे पार्ट पे। सीपीसीटी से आए ये दोनों एंगल इक्वल, ठीक है, है ना। चाहो तो ये भी इक्वल कर सकते हो, this will be equal to this, this will be equal to this, बहुत सारे एंगल्स इक्वल हो जाएँगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट है एबीपी एसीपी, एबीपी एसीपी, चलो बनाते हैं एबीपी एसीपी। ये हो गया अपना ABP, let me just draw it like this, और ये हो गया अपना एसीपी। हम्म, ओके, चलो ये है अपना A B P, A C P, ठीक है सर, डन। सुनते हैं ना मेरी बात? बात नंबर एक, this is equal to this, देखो this is equal to this, single single लगा तो सिंगल सिंगल लगाते हैं, चलो ठीक है सर। नेक्स्ट, नेक्स्ट ये एंगल और ये एंगल बेटा अभी अपन सीपीसीटी से इक्वल करा के लाए। देखो BAP, BAD is BAP only, है ना, वही एंगल है, एंगल तो वही है सर। और बेटा AP is equal to AP common, है ना, AP is equal to AP common, side angle side से अगेन these are congruent. देखो ये एक साइड दे दी, है ना, दिस इज अ साइड, ठीक है सर, ठीक है बेटा, ये भी एक साइड दे दी, दिस इज अ साइड। और बेटा ये जो है ना बीच में इन दोनों के मिलने से जो एंगल बन रहा है, दिस इज एन एंगल, तो ये हो गया साइड एंगल साइड। देखो साइड एंगल साइड, है ना, साइड एंगल साइड। तो एस ए एस क्राइटेरिया हमें लगाना है and let us go with the flow. चलो ट्राइंगल का नाम लिखेंगे जैसा इन्होंने कहा, in triangle ABP and ABP and ACP and triangle ACP। तो भाई यहाँ पर साइड एंगल साइड का काम करना है, S A S, this equal this, A B equal A C, ठीक है। Next this equal this, A P equal A P common है। Next B A P equal C A P, angle B A P is equal to angle C A P, है ना, ए बी इक्वल ए बी। ये सर क्यों इक्वल है, A B equal A C? Sir ये इक्वल है बिकॉज ये एक आइसोसेलेस ट्राइंगल के इक्वल साइड्स हैं। Triangle ABC is isosceles, triangle ABC is isosceles, या सिंपली लिख देना गिवन। हम्म, ये, ये अपन ने सीपीसीटी से करा दिए हैं, सीपीसीटी ऑफ फर्स्ट पार्ट। दूसरा ये कॉमन है सर, रीजन देना अनिवार्य है, जरूरी है, अदरवाइज कट जाएगा बेटा। Therefore by SAS rule, therefore by SAS rule triangle ABP is congruent to triangle ACP। हो गया सेकंड डन, ठीक है। Next AP bisect angle A, AP bisect angle A, ये तो पहले ही कर चुके अपन भाई, ये तो ऑलरेडी कर चुके सीपीसीटी, ये है ना जो सीपीसीटी, ये, ये थर्ड ऑलरेडी हो चुका है भाई। ये कैसे हो चुका बताता हूं सुनो। अच्छा angle A and angle D both, अच्छा दोनों करना है, चलो दोनों करा देते हैं, इजी है, करा देते हैं। तीसरा वाला पढ़ते हैं सर अपन, ठीक है, चलो थर्ड पढ़ते हैं। <clears throat> Okay moving on to third one. <clears throat> देखना ध्यान से देखना, देखो पहले समझाता हूं तुम्हें ये कराना क्या चाहते हैं। AP bisect angle A and angle D, AP जो आ रही है वो एंगल ए को बाइसेक्ट कर रही है, तो यार ये तो बाइसेक्ट है ही, ये कैसे बाइसेक्ट हो गई सुनो, आ, अपन यहां करते हैं इसको, देखो थर्ड यहां करते हैं अपन, ठीक है, गौर से देखना। इस वाले से, इस वाले पार्ट से हमने एक सीपीसीटी लिखा था, ये, ये बीएपी इक्वल सीएपी दिख रहा है, देखो BAP equal CAD, BAD equal CAD है ना, ठीक है सर। सुनना, by CPCT of part 1 we have written BAD, angle BAD is equal to angle CAD। तो इससे एक चीज तो ये पता चल गई कि जो एपी लाइन आ रही है उसने एंगल ए के दो टुकड़े कर दिए, ये इक्वल ये हो गया ना, तो इक्वल टुकड़े हो गए, तो एंगल ए बाइसेक्ट हो गया किससे बेटा, एपी से। ये बात तो यहां पर तय हो गई। Therefore AP bisect angle A, AP bisects angle A, ये तो क्लियर है सर, ठीक है। अब एपी ने एंगल डी को भी बाइसेक्ट करना है, तो सर हमें ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल कराना पड़ेगा। देखो ये दो तरह से हो सकता है, या तो तुम कॉन्ग्रुएंट करा लो नीचे वाले ट्राइंगल, ये वाले देखो डीबीपी और डीसीपी कॉन्ग्रुएंट करा लो, और फिर यहां पर this angle equal this angle बोल दो सीपीसीटी से, या तो ये हो सकता है, या एक और स्मार्ट तरीका इसको करने का, क्या बताता हूं सुनो, बहुत गौर से सुनना। इसको सेकंड पार्ट को हटाना पड़ेगा, सेकंड पार्ट हमारी कोई भी मदद नहीं कर पाएगा यहां पर अपन को, ठीक है।
सेकंड पार्ट एक्चुअली करेगा मदद, फोर्थ वाले पार्ट में करेगा, सेकंड पार्ट फोर्थ वाले पार्ट में करेगा। मैं बताता हूं, सुनो गौर से सुनना, पहले एक चीज लिख लें फिर मैं इसको इरेज करूंगा, ठीक है बेटा। इसका सीपीसीटी मैं क्या लिख सकता हूं कि, अ, ये वाला एंगल इज इक्वल टू ये वाला एंगल लिख सकता हूं ना? यस सर। तो B, अ, B P B, A P B is equal to APC, angle APC। दूसरी चीज, क्या मैं बीपी इक्वल सीपी बोल सकता हूं? Yes sir, comma BP equal CP. अब इसको मैं सेफ रखना चाहता हूं, इन इसके सीपीसीटी को मैं सेफ रखना चाहता हूं, यहां रख दिया मैंने, और बाकी फिर मैं इरेज करना। अब अपना सेकंड पार्ट से जो इंपॉर्टेंट सीपीसीटीज आनी थी वो अपन ने लिख ली। अब ये कहां यूज होगा? ये फोर्थ पार्ट में अपनी हेल्प करेगा, ये जो मैंने लिख लिया ये अपना थर्ड पार्ट के सीपीसीटीज है, ठीक है सर। अब आते हैं वापस थर्ड पार्ट पे। AP bisect angle A as well as angle D. AP जो है वो एंगल ए और एंगल डी दोनों को बाइसेक्ट कर रहा है। एंगल डी पे करना है, ए तो अपन ने करा दिया, डी और कराना है। सुनो, मैं फिर से बनाना चाहता हूं इन दोनों ट्रायंगल को जो फर्स्ट पार्ट में अपन ने कराए थे, ये दो ट्रायंगल्स थे वो, ठीक है। लिख देता हूं मैं A, let me just write it down, दोबारा लिख दूंगा फिर। ये पी है, इसको पी नाम दे देते हैं, ठीक है। देखना बेटा, ये हो गया A C, this is B and this is P, और ये अपना हो गया डी, ठीक है। ये डी है, इसको मैं यहां लिख देता हूं, दिस इज डी, ठीक है, डी है, ये डी है, भूलना मत, इसको हटा देता हूं मैं, ये डी है अपना, ठीक है, याद रखना बेटा। जब ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल अपन ने कॉन्ग्रुएंट करा दिया, तो क्या अपन ये वाला एंगल और ये वाला एंगल सीपीसीटी से ले सकते हैं इक्वल? यस। तो फर्स्ट वाले ये दोनों ट्रायंगल्स जब कॉन्ग्रुएंट हो गए तो इसके सीपीसीटी से अपन को लेना है A D B A D C. Angle A D B is equal to angle A D C. इतनी बात क्लियर है? यस सर, ये बात तो क्लियर है। डन है? थम्स अप है सर, डन नहीं है, थम्स अप है, ठीक है। इन दोनों को लेट कर लेते हैं बेटा, इन दोनों को लेट कर लेते हैं अपन ए, कि सर ये दोनों ए है, ठीक है। This is also A now and this is also A, तो यहां लिख लेते हैं ए और ए, डन, ये दोनों ए और ए हो गए, ठीक है सर। गौर से सुनना मेरी बात, इजी है, टफ नहीं है, मैं फिर बोल रहा हूं, ठीक है सर। <clears throat> ठीक है, देखो सुनो, अब बताना बेटा, ये पूरी एक स्ट्रेट लाइन है तो ये वाला एंगल कितना होगा सर? ये होगा स्ट्रेट लाइन 180 है, 180 में से इस ए को हटा दो तो this will be 180 minus A, 180 minus A. बेटा ये पूरी 180 है तो ये वाला एंगल पूरा 180 डिग्री होगा, स्ट्रेट लाइन है 180 डिग्री होगा, 180 में से ये वाला हटा दो तो ये वाला एंगल आ गया 180 माइनस ए।
180 माइनस ए। ठीक है, तो सर इससे समझ में आया कि ये वाला एंगल इज 180 डिग्री माइनस ए, ये वाला एंगल इज 180 डिग्री माइनस ए, ये दोनों एंगल हैं सर इक्वल, और ये दोनों एंगल इक्वल है मतलब एडी ने एंगल डी को भी बाइसेक्ट कर दिया है। So what we can say, we can say that, गौर से सुनिएगा, we can say that angle BDP, BDP जो डी है, angle BDP is equal to angle CDP, angle CDP है ना, दोनों इक्वल आ गया 180 degree minus A. Therefore AP bisect angle D also, AP bisects angle D also, तो दोनों को बाइसेक्ट कर रहा है। ठीक है सर, ये है डन। चलो जल्दी से देख लो, we will move on to next one then. ठीक है सर, ठीक है सर, डन, ओके। चलो भाई, moving on to next so that we may complete the fourth part also. अब फोर्थ पार्ट में बेटा ध्यान दोगे ना तो बहुत अच्छे से समझ में भी आएँगी चीजें और मजा भी आएगा, है ना। समझ में आना इज समथिंग एल्स, मजा आना इज समथिंग एल्स। मजा अगर आया मैथ्स करने में तब है मैथ्स करने का असली मजा। ठीक है सर, इसको हटा देते हैं, हम इरेजिंग दिस। अब इन सब का काम खत्म। अब जो अपन का लास्ट पार्ट बचा है, एक्चुअली तीन चार पार्ट्स है, चार पार्ट्स बड़े बड़े होते हैं यार, छोटे नहीं होते। चारों पार्ट्स एक तरह से चार क्वेश्चंस ही कर लिए अपन ने ये। अब सुनो, हमें पता, हमें बताना है AP is a perpendicular bisector of BC. Okay, सुनते जाना, ये बीसी है, ये एपी है, है ना, ये बीसी है, this is BC, this is AP, BC and this is AP. सुनो, हमें कहना है कि पहली बात तो एपी जो है वो बीसी को बाइसेक्ट कर रही है, तो ये तो ऑलरेडी प्रूव हो गया। देखो बीपी इक्वल सीपी ये अपन ऑलरेडी करा चुके हैं, बीपी इक्वल सीपी। अगर ये दोनों पार्ट्स इक्वल हुए हैं, जो ऑलरेडी अपन थर्ड पार्ट इसके, इसके सीपीसीटी से करा चुके हैं, यहां मदद कर रहा है, मैंने कहा था ना, तो अपन क्या करेंगे, फोर्थ पार्ट कर रहे हैं अपन, है ना। बच्चों को लिखना नहीं आता कि लिखते क्या है, सुनना। By CPCT of, by CPCT of triangle ABP is congruent to triangle ACP. ABP ACP, इनके सीपीसीटी से हमने बीपी इक्वल सीपी लिख लिया था, बीपी इक्वल सीपी, है ना, ये बाय सीपीसीटी ऑफ दिस। और इसने क्या बताया, इसने बता दिया कि भैया एपी ने बीसी के दो इक्वल टुकड़े कर दिए, मतलब बाइसेक्ट कर दिया। तो अपन क्या लिखेंगे, अपन लिखेंगे एपी बाइसेक्ट बीसी। पहली लाइन तो ये आ गई सर, एपी बाइसेक्ट बीसी, पहली लाइन तो ये आ गई, डन। अब दूसरी लाइन परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। अरे भैया बाइसेक्टर तो बताना ही था, साथ ही साथ परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। अब हमें परपेंडिकुलर मतलब, मतलब, मतलब एपी बीसी के ऊपर परपेंडिकुलर है, ये 90 डिग्री प्रूफ करना है, ये भी हो जाएगा। देखो कैसे होगा, देखो हमने इन दोनों को इक्वल करा रखा है इससे। देखो APB, APB इक्वल एपीसी, एपीसी ये कहां से आया, ये सेकंड पार्ट इसके सीपीसीटी से है ना। तो इसको अब अपन फिर कहेंगे by CPCT of, by CPCT of part 2 ABP congruent ACP। इससे हमने ये दोनों एंगल इक्वल करा लिया, angle APB is equal to angle APC। अब जब ये दोनों एंगल इक्वल करा लिए तो भाई इसको अपन y मान लो, इसको भी y मान लो, बिकॉज दोनों इक्वल हैं तो दोनों को अपन लेट कर लिया y, है ना। लेट कर लो कि सर ये भी y है, लेट कर लेना, लिख लेना let these angles be equal to y। अब सर ये पूरी की पूरी स्ट्रेट लाइन है, मतलब 180 डिग्री। अब तो तुम समझ गए होगे, अब तो तुम खेल समझ गए होगे ना, अब तो तुम खेल समझ ही गए होगे। ओके तो सर सुनना, angle APB plus angle APC is equal to 180, linear pair है, है ना, स्ट्रेट लाइन। देखो ये पूरा 180 डिग्री बनेगा बस, ये भी y, दोनों इक्वल है सर, ये दोनों एंगल्स इक्वल है, y plus y is equal to 180 degree. तो बेटा y कितना आया, 2y is equal to 180, y आया बेटा 180 अपॉन 2 दैट इज 90। तो सर जी ये भी 90, ये भी 90, therefore angle APB is equal to angle APC is equal to 90 degree, और ये 90 आ गया। तो इसका मतलब AP is perpendicular to BC, AP is perpendicular to BC, perpendicular भी है और बीसी पे, और बीसी को बाइसेक्ट भी कर रहा, तो हम फाइनली क्या कहेंगे, therefore AP is a perpendicular bisector of BC। लीजिए sir, done, that's it, question number 4 complete. जल्दी से देख लो so that we may move on और इसको खत्म कर सकें, ठीक है भाई। चलिए आई होप आपने बढ़िया तरीके से इसको कंप्लीट कर लिया होगा। एंड, uh, चलो लेट अस मूव ऑन, ठीक है। चलो इसको मैं इरेज कर रहा हूं ट्वेंटी फोर्थ को पूरी तरह से, ये अपन ने इरेज कर दिया। ये रहा ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन, बेटा पढ़ लो, ये जल्दी हो जाएगा, छह सात मिनट में कंप्लीट हो जाएगा। चलो सर बेटा twenty fifth question is about AD is an altitude of an isosceles triangle. अपने पास एक आइसोसेलेस ट्रायंगल एबीसी है, ठीक है, तो अपन ने आइसोसेलेस ट्रायंगल बना लिया सर, ठीक है, अपन ने ये आइसोसेलेस ट्रायंगल बना लिया और ये अपना एडी है, ठीक है, दिस इज एल्टीट्यूड एडी, ये ए, ये बी, ये सी, ए <clears throat> लिखो बेटा, B and this is C, और ये दोनों सबसे बड़ी बात है इक्वल दिए गए हैं हमें। देखो भाई आइसोसेलेस है तो दो साइड्स तो इक्वल दिए ही होंगे, है ना बेटा। So A B is equal to A C ये दिया गया है, ए डी एल्टीट्यूड है। अब जो ए डी आया ना बेटा, ये परपेंडिकुलर होगा। एल्टीट्यूड का मतलब ही होता है जो लाइन आ रही है वो बेस पर परपेंडिकुलर होगी। So this is 90 degree and this is also 90 degree. ये 90 है तो भाई ये भी 90 होगा बगल वाला, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है sir, done. Show that AD bisect BC. हमें शो करना है कि एडी ने बीसी को दो इक्वल पार्ट्स में तोड़ दिया है। मतलब what we have to prove, हमें ये प्रूव करना है बेटा, हमें प्रूव करना है BD is equal to CD. ये दोनों टुकड़े अगर हमने इक्वल प्रूव कर दिए तो हम कह सकते हैं कि एडी बाइसेक्ट बीसी, तब हम कह सकते हैं, ठीक है सर। उसके लिए आपको समझ में आ गया होगा कि हमें ये वाला ट्रायंगल एडीबी और ये वाला triangle ADC, we have to take them और इन्हें कराना पड़ेगा कॉन्ग्रुएंट, राइट। तो इन दोनों ट्रायंगल को बना के कॉन्ग्रुएंट करा देते हैं भाई अपन बढ़िया तरीके से, ठीक है। So let me just erase this और अपन करते हैं कॉन्ग्रुएंसी। <clears throat> चलो भाई, तो सर अपन पहले तो ट्रायंगल बनाएंगे दोनों अलग अलग। ये दोनों ट्रायंगल अपन ने बना लिए सर, ठीक है, ये और एक ये, ठीक है, डन, दोनों ट्रायंगल बना लिए। नेम्स भी लिख देंगे भाई ट्रायंगल के, this is A B D, this is A B D and this is A C D, ठीक है, ये भी 90 डिग्री है बेटा and this is also 90 degree, ठीक है। चलो भाई, ये है अपना A B D, this is A C and D. तो बेटा क्राइटेरिया देखते हैं पहले, क्राइटेरिया कौन सा लग रहा है, ठीक है। <clears throat> सुनते जाना, ये और ये इक्वल है, है ना, ये और ये इक्वल है, ये और ये कॉमन है। देखो अब कई बच्चे पता क्या सोचेंगे, बहुत गौर से सुनना, कई बच्चे सोचेंगे रहने दो कुछ नहीं सोचेंगे यार, हटाओ, वैसे आरएचएस से हो रहा है कॉन्ग्रुएंट, ठीक है, आरएचएस से हो रहा है, मैं बताता हूं कैसे।
इसको अपन साइड में करते हैं। देखो sir, R stands for right angle, तो यहाँ राइट एंगल है और बेटा इसके पास भी एक राइट एंगल है, ठीक है। This both of them have right angle, right angle, तो दोनों में राइट एंगल है, R equal R. H for hypotenuse, बेटा इसके सामने ये हाइपोटेन्यूज है तो इसके सामने भी ये हाइपोटेन्यूज है। This is H for hypotenuse and 90 degree के सामने हाइपोटेन्यूज, दोनों इक्वल दी गई है बेटा। A B and A C are hypotenuse of two triangles और दोनों इक्वल दी गई हैं तो इक्वल हाइपोटेन्यूज है। साइड बेटा this is side equal this, कैसे सर? ये और ये दोनों कॉमन है तो we will write S for side, we will write S for side, तो आर एच एस से दोनों ट्राइंगल हो गए कॉन्ग्रुएंट। चलो भाई लिखते हैं, ठीक है। ट्राइंगल का नाम लिखो बेटा, in triangle A D B A D C, in triangle A D B and triangle A D C, ठीक है सर, डन। आर एच एस का हम यहां पर बना लेंगे बेटा पूरा का पूरा एक फॉर्मेट जो हमें फॉलो कराना है, आर एच एस, ठीक है sir. R stands for right angle, angle ADB, angle ADB is equal to angle ADC, angle ADC. Sir ये दोनों राइट एंगल क्यों है? बिकॉज एडी इज एल्टीट्यूड। हमको दिया गया है कि भैया जो एडी है वो बीसी के ऊपर एल्टीट्यूड है, तो अपन क्या लिखेंगे? AD is altitude, AD is given altitude, AD हमें एल्टीट्यूड दी गई है, AD is given altitude, ठीक है सर, डन। नेक्स्ट आर हो गया एच फॉर हाइपोटेन्यूज, बेटा इस 90 के सामने हाइपोटेन्यूज है एबी, इस 90 के सामने हाइपोटेन्यूज है एसी, तो AB is equal to AC. Hypotenuse बेटा 90 के सामने होती है, ध्यान रखना 90 डिग्री के राइट एंगल के सामने। तो सर ये दोनों क्या होगा, ये दोनों गिवन इक्वल है, ये दोनों सर अपन को गिवन इक्वल है, given equal, equal sides of isosceles triangle, ठीक है sir. Last but not the least side यानी AD equal AD, both of these sides are common in both the triangles, AD equal AD common, अपन ने लिख दिया सर कॉमन साइड है, डन। तो सर हमने पूरा फॉर्मेट लिख दिया, फॉर्मेट लिखकर हम फर्स्ट पार्ट कर रहे हैं बेटा, एक फर्स्ट पार्ट करने से ही सेकंड पार्ट भी सॉल्व हो जाएगा, <clears throat> ठीक है सर। इससे हमने लिख दिया therefore by RHS, by RHS rule of congruence, by RHS rule of congruence, by RHS rule of congruence, triangle ADB and ADC are congruent. Triangle ADB is congruent to triangle ADC, ADC. अब इससे हुआ क्या बेटा, क्यों करा कॉन्ग्रुएंट, तो समझो, बहुत गौर से सुनना।
सर हमने इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट इसलिए किया ताकि हमें इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल के जो कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स और जो कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं वो सीपीसीटी से इक्वल मिल जाएं। तो सीपीसीटी क्या होता है सर? सीपीसीटी सेज कि अगर आप इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट कर देते हो जैसा अपन ने कर दिया है, तो अब इनके कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स इक्वल हो जाएंगे, कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हो जाएंगे। मतलब अगर मैं तुमसे कहूं कि यार ये बीडी है, ये बीडी है, सपोज ये बीडी साइड है, तो इसका कॉरेस्पॉन्डिंग यहां कौन है? सीडी है, इसका कॉरेस्पॉन्डिंग यहां सीडी है, तो BD and CD will be equal जब हम इन दोनों ट्रायंगल को कॉरेस्पॉन्ड, इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट कर चुके हो तब। तो इस सीपीसीटी से अपन क्या लिखेंगे? By CPCT, by CPCT we can say that BD is equal to CD because they are corresponding sides. BD is equal to CD. ठीक है, ओके। एक और चीज, ये तो हो गया बेटा अपना पहला वाला प्रूव हो गया। मैंने क्या बोला कि अगर हम बीडी और सीडी इक्वल दिखा दे तो हम कह सकते हैं कि जो एडी है उसने बीसी को बाइसेक्ट कर दिया, बीसी के दो इक्वल पार्ट्स कर दिए, है ना। तो we can say that therefore AD bisects BC, AD bisects BC, AD ने बीसी को दो इक्वल पार्ट्स में तोड़ दिया। नेक्स्ट, इसके बाद एडी बाइसेक्ट एंगल ए। देखो एंगल ए जो है ना, ये पूरा एंगल है बेटा, ये पूरा एंगल ए है। इसको बाइसेक्ट करने का मतलब है हमें प्रूव करना पड़ेगा ये दोनों एंगल्स इक्वल है, है ना। दोनों इक्वल कर दिए अगर हमने, तो हम कह सकते हैं कि ये जो एडी लाइन आ रही है उसने एंगल ए को दो इक्वल पार्ट्स में तोड़ दिया, दैट इज बाइसेक्ट कर दिया। तो सर ये दोनों तो ऑलरेडी यहां इक्वल हो गए, देखो ये और ये दोनों इक्वल हो गए, कैसे हो गए? कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स है सीपीसीटी से, ये दोनों सीपीसीटी से हो जाएंगे, इसकी सीपीसीटी से, जैसे ये हुआ है। तो सर ये हो गया अपना फर्स्ट। सेकंड क्या करेंगे? सेकंड भी अपन बाय सीपीसीटी करेंगे। By CPCT we can say that angle BAD is equal to angle CAD, angle BAD is equal to angle CAD। अब सर BAD और CAD इक्वल हो गए, उससे मिला क्या? उससे अपन को ये मिला भैया कि एंगल पूरा A दो इक्वल पार्ट्स में बाइसेक्ट हो गया, स्प्लिट हो गया। किसने किया होगा? एडी ने किया। तो एक लाइन लिखेंगे अपन देयरफॉर लगा के, therefore AD bisects angle A, bisects angle A, that's it. हो गया बेटा 25 अपना पूरा solve. Moving on to 26th question now. ठीक है, चलो कॉपी कर लो बेटा। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26 देखते हैं बेटा, इसको इरेज करते हैं। सो दिस इज गॉन। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 26। ठीक है, two sides A B and B C and median A M of one triangle ABC. बेटा एक ट्राइंगल एबीसी बनाओ, ठीक है सर, ये ए बी सी बना लिया। ठीक है, देखना ध्यान से देखना बेटा, this is A, this is B and this is C. ठीक है, ए बी सी, इसमें मीडियन भी बनाओ, A M is a median. ठीक है, A M is a median, ये ए एम हो गया। ठीक है, डन। यहां लिखते हैं ए एम मीडियन। ठीक है, मीडियन का काम पता क्या होता, ए एम जैसे आई बी सी बेटा इक्वल हो जाएगी, this is equal to this, ये दोनों पार्ट्स इक्वल हो जाएंगे। ठीक है, डन है, यस सर डन है। एक बार और बना दूं, यस सर, ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। ठीक है, और one triangle ABC is equal to, ये सारी चीजें इक्वल है, मतलब ए बी, बी सी और ए एम किसके इक्वल है सर? एक दूसरा ट्राइंगल पी क्यू आर, एक दूसरा ट्राइंगल पी क्यू आर, तो सर एक दूसरा ट्राइंगल अपन ने पी क्यू आर बनाया, ये बना दिया पी क्यू आर। ठीक है, पी क्यू आर। ठीक है, देखना बेटा, this is P, this is Q and this is R. Done, done sir. अब इसको ज्वाइन करो, इसकी भी बेटा एक मीडियन बनानी है पी एन, तो पी एन मीडियन है सर। अब ये जो मीडियन बन रही है ये भी वही काम करेगी जो यहां इस वाले ट्रायंगल ने काम किया था। Sir P N is a median, अपन ने पी एन लिख दिया, तो ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट इक्वल हो जाएगा। ठीक है सर, अब पढ़ते हैं क्या दिया हुआ है। ठीक है, लेट अस रीड नाउ। इनको जरा यहां शिफ्ट कर दो। ठीक है सर, ठीक है, अब पढ़ो क्या गिवन है सर। गिवन क्या गिवन है सर? हमें गिवन है side A B B C A M, A B B C और मीडियन ए एम, ये इक्वल है। किसके इक्वल है सर? किसके इक्वल है sir? Are respectively equal to side P Q, ये पी क्यू के इक्वल है, क्यू आर ये क्यू आर के इक्वल है, एंड मीडियन पी एन और ये पी एन के इक्वल है। ये मीडियन ये मीडियन इक्वल है। जल्दी से इक्वल के सिंबल्स लगाते हैं। ठीक है, A B equal P Q, A B equal P Q, ये इक्वल है। ठीक है sir, next B C equal Q R, वो बाद में लगाएंगे। ए एम इक्वल पी एन, ये दोनों भी इक्वल है। ठीक है, और ये भी इक्वल है सर। ये पर्पल कलर की लाइन बना देते हैं पूरी, ये पूरी लाइन सर इक्वल है इसके क्यू आर के। ठीक है, ये पूरी इक्वल है। ठीक है सर, डन।
ये पर्पल जो बनी है ना लाइन, समझ जाना आपके ये इक्वल दी हुई है। ठीक है सर, रुकना जरा क्लियर कर लूं। ठीक, आगे चलते हैं sir, moving on to next. अच्छा एक चीज और सुनो, क्या मैं BC को ऐसे लिख सकता हूं, BC is equal to BM plus CM, BM plus MC, BM plus MC, ऐसे लिख सकता हूं? हाँ लिख सकते हैं। और BM MC दोनों इक्वल है, क्यों इक्वल है? BM is equal to MC इसलिए इक्वल है बिकॉज मीडियन ने इन दोनों को इक्वल करा दिया, मीडियन ने तो इक्वल करा दिया। तो मैं MC की जगह भी BM लिखना चाहता हूं, तो BC is equal to बेटा BM plus MC की जगह मैं BM लिखूंगा बिकॉज दोनों इक्वल है। तो BC is equal to two BM। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आया निकल के, ठीक है। BC is equal to two BM, BC is equal to two BM, ठीक है सर, ओके डन। आगे देखते जाना। यस सर। सर यहां पर क्या मैं क्यू आर को, क्या मैं क्यू आर को ऐसे लिख सकता हूं, Q R is equal to Q N plus N R? हाँ सर लिख सकते हैं, Q N plus N R बिल्कुल लिख सकते हैं। Q R is equal to Q N plus N R. अच्छा क्यू एन और एन आर तो इक्वल है, क्यू एन और एन आर तो इक्वल है सर, बिल्कुल इक्वल है। कैसे इक्वल है सर? ये दोनों इक्वल इसलिए हैं बिकॉज मीडियन पीएनआई और मीडियन बेस को दो इक्वल पार्ट्स में स्प्लिट कर देती है, बाइसेक्ट कर देती है। तो क्या मैं, क्या मैं Q N, Q N plus N R की जगह क्यू एन लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकते हैं। देखो Q R is equal to Q N plus N R की जगह मैं क्यू एन, क्योंकि दोनों इक्वल है, तो जो क्यू आर है बेटा, जो क्यू आर है वो आई Q N plus Q N two Q N, two Q N, ठीक है। तो इनको अपन ने लिख दिया ब्रैकेट में पैक, ठीक है सर। अब सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं ये, ठीक है बेटा। यहां से अपन इसको उठाते हैं, <clears throat> BC is equal to Q R, BC के जगह हम लिखते हैं two B M, two B M, Q R की जगह हम लिखते हैं ये two Q N, two into Q N. देखना सर, टू से टू कट गया, we have B M is equal to Q N. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया ये, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया बेटा, इसको मार्क करेंगे इक्वेशन नंबर वन, ठीक है सर। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है इतना, वो भी बताता हूं मैं, सुनते जाओ सुनते जाओ, वो भी मैं बता दूंगा, कोई वरी नहीं से, ठीक है, कोई भी टेंशन नहीं, कोई वरी नहीं, कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए बस। अ, यहां लिखते हैं इसको, ठीक है, और इसको थोड़ा सा शॉर्ट करके यहां लिख देते हैं, ठीक है सर, डन, ठीक है।
ठीक है, डन। ठीक है, चलो अब सुनो, हमें प्रूव करना है एबीसी और पीक्यूआर कॉन्ग्रुएंट है। एबीसी ये पूरा ट्रायंगल, पीक्यूआर ये पूरा ट्रायंगल, हमें ये दोनों कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है। कैसे करेंगे सर? देखो इजीली हो जाएगा, लेकिन तुम्हें पहले ये चीज समझनी पड़ेगी कि हम डायरेक्टली इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट नहीं कर सकते। इन दोनों ट्रायंगल्स को हम डायरेक्टली कॉन्ग्रुएंट नहीं कर सकते बिकॉज फेवरेबल कंडीशंस नहीं है अभी। हम क्या करेंगे, we will first of all do second part. ये सेकंड पार्ट हम पहले कर सकते हैं, एबीएम और पीक्यूएन। देखो एबीएन और पीक्यूएन बनाते हैं, ठीक है। सेकंड पार्ट करना शुरू करते हैं सर अपन पहले। In triangle ABM and triangle PQN and triangle PQN, ठीक है सर। ओके, अब देखो दोनों बनाना पड़ेंगे, बिल्कुल बनाने पड़ेंगे सर, रिस्क है नहीं तो। एबीएम ये है छोटू सा, अरे छोटू छोटू से ट्राइंगल है यार, ठीक है। पीक्यूएन ये छोटू सा, ठीक है सर, नाम लिख दो इनके, ठीक है। Let us write the names, बड़े प्यार से आराम से करेंगे सो that कोई भी डाउट ना रहे। Okay, so this is A B M, A B M, ठीक है sir. This is P Q N, जो चीजें इक्वल है वो मार्क करो, ठीक है सर, मार्क करते हैं। चलो बेटा, this part is equal to this part, देखो गिवन है अपन को, ठीक है, this is equal to this, given है, ठीक है sir. This median A M is equal to P N, ये भी गिवन है, देखो this is equal to this, ठीक है sir. Last but not the least, by equation 3 B M equal Q N, जो बी एन और क्यू एन आया ये भी सर इक्वल है। तो बेटा ये दोनों ट्राइंगल होगा साइड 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 से congruent, in triangle this and this. चलो भैया शुरू करते हैं। A B is equal to P Q, बेटा दिस इज गिवन, ये हमें गिवन था। Next A M is equal to P N, A M is equal to P N, ये भी हमको गिवन था, दोनों मीडियंस इक्वल थी, ठीक है। Next B M equal Q N, ये गिवन नहीं था, B M equal Q N ये गिवन नहीं था, ये हम लिख देंगे इक्वेशन नंबर 1 कि भैया आप इक्वेशन 1 को देख लो, आपको समझ में आ जाएगा ये कैसे हमने इक्वल किए हैं। This is side equal side, side equal side, side equal side, so we can say that by triple S, by S S S congruency, by S S S rule of congruence, ठीक है, ये दोनों ट्राइंगल्स हो गए कॉन्ग्रुएंट, है ना। सेकंड पार्ट पहले हो गया अपना, और ये इसलिए हुआ बेटा क्योंकि यहाँ पर एक है ही, इसका प्रोसीजर ही यही है इस क्वेश्चन का, ये ऐसे ही होगा। अब इस इन दोनों ट्राइंगल्स के कॉन्ग्रुएंट होने का क्या रीजन है, जरूरी क्या है, क्यों हमने सेकंड पहले किया? इनसे सीपीसीटी जो निकलेगी ना वो अपन को हेल्प करेगी फर्स्ट वाले दोनों ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट करने में। अगर हम देखें तो इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट सीपीसीटी जो हमें निकालनी चाहिए, जो हमें इन दोनों की सीपीसीटी इन दोनों बड़े ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट करने में मदद कर सके, वो क्या है सर? वो है angle B equal angle Q का होना, है ना। दोनों कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स है, तो इसके सीपीसीटी से अपन क्या बोलेंगे, by CPCT, by CPCT we can say that, we can say that angle B is equal to angle Q, angle B is equal to angle Q, and mark this as equation number 2. ये इक्वेशन 2 हो गई। क्लियर? Yes sir. अब बात करते हैं हम इन दोनों ट्राइंगल्स की। Let us talk about these two triangles जिनका फर्स्ट पार्ट में हमें करना है कॉन्ग्रुएंसी। अब मेरी बात सुनो, इन दोनों ट्राइंगल में हम सिर्फ एबीसी छोड़ेंगे, एबीसी, हमें एन नहीं चाहिए, हमें ये नहीं चाहिए, हमें ये पॉइंट नहीं चाहिए, हमें ये, ये नहीं चाहिए, है ना, हमें सी, ये एम भी नहीं चाहिए, ठीक है, हमें सिर्फ एबीसी चाहिए, ठीक है सर। इसमें से भी हटा दो, पी क्यू आर बिल्कुल हटा दो, ठीक है, ठीक है, हमें सिर्फ पी क्यू आर चाहिए and that's it what we want, ठीक है सर। इसको येलो कलर से अपन बना देते हैं, ये चाहिए हमें। अब जो चीजें इक्वल है बेटा उन्हें बना देते हैं। चलो, हम्म, बीसी इक्वल क्यू आर दिया है बेटा अपन को, ठीक है, देखो बीसी इक्वल क्यू आर दिया है, और एंगल बी और एंगल क्यू बेटा ये दोनों अपन अभी हाल सीपीसीटी से ले आए हैं। बस अब इन दोनों ट्राइंगल को कॉन्ग्रुएंट करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, तीन तीन चीजें हैं। तो चलो सर फर्स्ट पार्ट करते हैं, let us solve first part, easily हो जाएगा, इसके फिगर्स वहाँ बने हुए हैं। फर्स्ट पार्ट सॉल्व कर रहे हैं बेटा, we are solving the first one. इनके नाम लिखो, in triangle ABC, in triangle ABC and PQR and triangle PQR। बेटा साइड एंगल साइड जिंदाबाद। देखो देखो ध्यान से देखो sir, this side is equal to this side given, तो ये साइड हो गई, this side is equal to this side given, तो ये भी साइड हो गई, साइड इक्वल साइड। सर ये दोनों साइड्स, ये दोनों साइड्स जहाँ मिल रही हैं, ये दोनों साइड्स जहाँ मिल रही हैं वो एंगल, ये दोनों साइड्स जहाँ मिल रही हैं वो एंगल इक्वल है, तो ये अपना हो गया एंगल, ठीक है, ये हो गया एंगल इक्वल इसके। तो सर ये इसका मतलब यहाँ ये side, side angle side, side angle side S A S हो गया भाई। तो एस ए एस लगाते हैं और हम इसको फॉर्मली सॉल्व करते हैं। एस ए एस साइड बोले तो A B equal P Q given, ये गिवन है। नेक्स्ट एक और side BC equal QR given, लेकिन वो दूसरे पे नहीं तीसरे पे लिखेंगे, BC इक्वल QR। हाँ भाई ये भी गिवन थी। Angle ABC equal angle ABC is angle B actually, ABC is equal to angle PQR, angle Q है ये, तो angle P is equal to angle Q, angle B is equal to angle Q। इसको देखने के लिए आप लिख देना इक्वेशन 2, है ना, इसको सी इक्वेशन नंबर 2 आप कह देना इक्वेशन 2 देख लो। Therefore by SAS rule, by SAS rule of congruence, triangle this and this are congruent. बेटा ये क्वेश्चन हो गया हमारा पूरा solve. Triangle ABC is congruent to triangle PQR. Done. जल्दी से बेटा इसको कॉपी कर लो। So this is it, question number 26 is done. Moving on to question number 27 now. 27, 28, 29, 30. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज, स्क्रीनशॉट ले लो इसका। ठीक है sir, done, take an screenshot. इसको इरेज कर रहा हूं मैं, I am erasing this. ये है next question number 27। BE and CF are two equal altitudes of a triangle ABC. Okay, triangle ABC बनाओ। हम्म, this is A B C. अब सुनना गौर से, ABC ये हो गया भाई, ठीक है। अब इन्होंने कहा BE and CF are altitudes. देखना बेटा, अगर मैं B से E एल्टीट्यूड बनाऊंगा तो यहां बनेगा और 90 डिग्री ही बनाना पड़ेगा। C से F एल्टीट्यूड बनाऊंगा तो ये ऐसा बनेगा और ये 90 डिग्री ही बनेगा, है ना। एल्टीट्यूड का मतलब ही होता है सर 90 डिग्री विद द बेस, ठीक है सर। तो BE and CF these are the altitudes, ठीक है सर, डन। चलो बढ़ते हैं आगे। हम्म, Uh, using RHS congruence rule prove that the triangle is isosceles. यार हमें आरएचएस रूल ही लगाना है और हमें प्रूफ करना है कि ये ट्राइंगल एक आइसोसेलेस ट्राइंगल है। ये हमें काम करना है। कैसे करेंगे? इजी इजी है, इजीली कर लेंगे। देखो कैसे करेंगे, सुनना, सुनो मेरी बात सुनो। ऐसे कौन से ट्राइंगल्स, और ये इक्वल है, एल्टीट्यूड्स इक्वल है दोस्तों, पहले तो इक्वल लगाओ। ये एल्टीट्यूड जो बीई है और जो एफसीएफ है, BE and CF are equal, BE is equal to CF, ये दोनों इक्वल है, ठीक है, डन। अब सुनते जाना मेरी बात।
अगर हमें आरएचएस लगाना है तो हमें 90 डिग्री, देखो हाइपोटेन्यूज तो लेना पड़ेगा, ठीक है। अब तुम थोड़ा सा दिमाग लगाओ, इस 90 डिग्री के सामने ये हाइपोटेन्यूज होगा, इस 90 डिग्री के सामने ये हाइपोटेन्यूज होगा। कौन से ट्रायंगल लेने चाहिए sir? B F C, C E B, ये ट्रायंगल हमें लेने पड़ेंगे दोनों, ठीक है। तो ट्रायंगल जल्दी से बनाते हैं और फिर उनको कॉन्ग्रुएंट कराने की पूरी कोशिश करते हैं। चलो तो सर अपन बी एफ सी बनाएंगे सबसे पहले, लीजिए ये बना लिया बी एफ सी, ठीक है, ये 90 डिग्री है, भूलिएगा नहीं, ठीक है। Next B E C, next B E C, ठीक है, ये भी 90 डिग्री है। <clears throat> ओके, ये अपन ने इनके नाम लिख लिए, इनके वर्टिसेस थोड़े से डार्क कर दो सो दैट क्लियरली नजर आए, ठीक है सर। ये क्या है? This is B F C, क्योंकि आर एच एस लगाना है तो राइट एंगल ट्रायंगल तो ढूंढने पड़ेंगे बेटा। बी ई सी, ओके, क्या इक्वल है? इक्वल पहली चीज तो हमें सी एफ, ये, ये जो है और ये जो बी ई है, ये दोनों इक्वल दिए हैं। They are the equal altitudes, they are the altitudes, altitudes है, हाइट है और इक्वल है, ठीक है सर। और फिर सर हमको ये दोनों एंगल्स इक्वल दिए 90 और 90, ठीक है सर। और 90 के सामने जो हाइपोटेन्यूज है ये और हाइपोटेन्यूज है ये, 90 के सामने ये दोनों भी इक्वल है। क्यों इक्वल है? क्योंकि सर बीसी और सीबी दोनों बराबर हैं, दोनों सेम हाइपोटेन्यूज है दोनों ट्राइंगल की। आरएचएस तो फॉलो हो गया सर, आरएचएस तो यहां फॉलो हो गया। कैसे हो गया देखो बताता हूं। देखो sir, this is R, R stands for right angle, this is R, R stands for right angle, ठीक है सर। एच 90 डिग्री के जस्ट सामने ये एच है, दिस इज एच, बीसी जो एच है वो इक्वल है 90 डिग्री के सामने बीसी के। H is equal to H, hypotenuse is equal to hypotenuse. S stands for side, this side is equal to this side. तो सर ये वाली साइड इक्वल दी है अपन को, है ना, ये वाली साइड, ये दोनों इक्वल है, तो आर एच एस आराम से हो गया। R H S, R H S, ठीक है। चलो सर शुरू करते हैं, आर एच एस से इनको कॉन्ग्रुएंट कराते हैं। In triangle, in triangle B F C, B से शुरू करा F C, C E B and C E B and triangle C E B, ठीक है। आर एच एस से करना है भाई, R stands for right angle, H stands for hypotenuse, S stands for side, ठीक है। R is right angle, angle B F C, angle C E B, angle B F C is equal to angle C E B. ये दोनों राइट एंगल है तो अपन कहेंगे गिवन। एल्टीट्यूड्स है ना, ये दोनों अपन को गिवन है। कैसे राइट एंगल आए? अरे भैया एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड का मतलब होता है भाई परपेंडिकुलर लाइन, ठीक है। Next, H stands for hypotenuse, इस 90 के सामने हाइपोटेन्यूज बीसी, इस 90 के हाइपोटेन्यूज सीबी, तो sir BC is equal to CB, दोनों के हाइपोटेन्यूज इक्वल है और कॉमन है, सबसे बड़ी बात है कॉमन है इसीलिए इक्वल है।
ठीक है, S stands for side. Sir CF is a side, BE is a side, जो दोनों इक्वल है। CF is equal to BE. ये क्या है sir? Given equal altitudes, equal altitudes are given, equal altitudes given. ये दोनों एल्टीट्यूड्स हैं बेटा जो हमें दिए गए हैं। नेक्स्ट, अब हो गया बेटा, देयरफॉर बाय आरएचएस, हाँ भाई, by RHS rule of congruence, by RHS rule of congruence, triangle this and this are congruent. Triangle BFC is congruent to triangle CEB. चलो ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए। अब कॉन्ग्रुएंसी क्यों करी सर? इनने तो क्वेश्चन में कहीं भी नहीं कहा आसाम से कि भैया कॉन्ग्रुएंसी करो। कॉन्ग्रुएंसी करी गई है टू प्रूव सीपीसीटी, ताकि हम सीपीसीटी प्रूव कर पाए। अब सुनो सर, अगर हम इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट कराने में कामयाब हो चुके हैं, वैसे तो हो चुके हैं, तो क्या हम ये एंगल पूरा का पूरा बी और ये एंगल पूरा का पूरा सी इक्वल कह सकते हैं? दिमाग लगाओ, बिल्कुल कह सकते हैं, कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं। तो सर हम इससे सीपीसीटी ड्राइव करेंगे, हम इससे सीपीसीटी निकालेंगे, और इससे सीपीसीटी क्या होगा? सीपीसीटी मतलब corresponding parts of congruent triangles बेटा। ये होगा F B C E C B, angle F B C is equal to angle ECB. That is actually angle B is equal to angle C whole. पूरा पूरा भैया इक्वल आ गया है, ठीक है। एंगल बी ये पूरा, एंगल सी ये पूरा। अब किसी भी ट्रायंगल में जब दो एंगल्स इक्वल होते हैं तो दोस्त तुम्हें पता है कि वो आइसोसेलेस होता, उसके अपोजिट वाले साइड्स भी इक्वल होंगे, बिल्कुल होंगे भाई। पूरा ट्रायंगल बना लो, एल्टीट्यूड्स नहीं बनानी है इस बारी, ठीक है सर। एबीसी, अब ये जो एंगल है पूरा और ये जो एंगल है पूरा, ये तो हम इक्वल कर चुके भाई, है ना, दो एंगल कर चुके। अब अपन को लिखना पड़ेगा थोड़ी सी कथा, क्या? In triangle ABC angle A is equal to angle B, sorry angle B is equal to angle C, angle B is equal to angle C. Therefore by theorem, कौन सा थ्योरम भैया? थ्योरम भी याद दिलाओ ना यार, थ्योरम याद दिलाते हैं। क्या? Sides opposite to equal angles are also equal, sides opposite to equal angles are also equal. जल्दी से लिखो बेटा, sides opposite to equal angles are also equal.
मतलब इसके सामने साइड AC है, इसके सामने साइड AB है, तो इक्वल है, AB is equal to AC, और दो साइड्स इक्वल हो गई, आप कह सकते हो this is a isosceles triangle. Therefore triangle ABC is isosceles, triangle ABC is an isosceles triangle. लो भाई डन, यही प्रूफ करना था। डन है भाई, डन है, बिल्कुल डन है सर। 27 डन, 28 पे चलते हैं बेटा, ठीक है। मूविंग ऑन टू 28 क्वेश्चन। चलो 28 क्वेश्चन क्या है सर? अरे आने तो दो, फिर देखेंगे ना यार, कहाँ थोड़ी ना भाग रहा है क्वेश्चन। इसको इरेज करते हैं, let us erase this and move on to 28 question. ये रहा बढ़िया वाला, ये इजी है, जल्दी हो जाएगा। एक बार ये आप इस क्वेश्चन को रीड कर लें so that we may move on, और बढ़िया तरीके से अपन इसको पढ़ के खत्म करें, एक एक लाइन लिख के इसको समाप्त करते हैं, ठीक है। चलो आगे पढ़े। सर क्वेश्चन कह रहा है that, uh, line segment AB is parallel to another line segment CD। भैया पैरेलल वाली बात आ रही है यहां, यहां पैरेलल, जैसे ही पैरेलल आ जाए समझ जाओ भैया जेड वाले angles, alternate angles, alternate angles. Sir CD, ये जो सीडी दी गई है ना, this and this AD, AB जो दी गई है ना, दिस, ये दोनों हमको पैरेलल दी गई है, they are parallel to each other, ठीक है सर। पैरेलल का निशान लगाओ भाई, पैरेलल का सिंबल लगा दिया सर। लो भाई दिस इज पैरेलल। कुछ तो गड़बड़ है दया, बिल्कुल गड़बड़ है दया। देखो जब दो लाइंस, अ, पैरेलल होती हैं देन सर एक्चुअली इस लाइन को हम, इस लाइन को, ये जेड जो बनाएगी इस लाइन को हम ट्रांसवर्सल बोलते हैं। We call it as transversal. What do we call? We call it as transversal. और सर सुनिए, और सुनो, और सुनो, पैरेलल लाइन से ये जो जेड बन रहा है इसकी वजह से ये एंगल्स इक्वल होते हैं, ठीक है, ये एंगल्स इक्वल होते हैं, they are alternate angles due to parallel lines which are equal, ठीक है सर। अगर हम इस लाइन को भी देखें तो ये भी इक्वल हो जाएगा। अगर इस लाइन को देखें हम तो सर ये भी जेड बना रहा है, ये वाला एंगल सर इसके इक्वल हो जाएगा। सब लिखना पड़ेगा बेटा, सब कुछ लिखना पड़ेगा। तो चलो लिखते हैं सर, ठीक है। सुनो, गिवन, क्या गिवन है सर? गिवन है AB is parallel to CD, AB is parallel to CD, ठीक है सर, ये दोनों लाइंस पैरेलल हैं। पैरेलल है तो, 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 तो AD will act as, AD will act as transversal, AD will act as transversal, act as transversal. Transversal की स्पेलिंग पूरी लिख लेना। एडी की बात करी तो फिर C D A angle B A D दोनों इक्वल होंगे। Therefore angle C D A is equal to angle B A D. क्यों? ऑल्टरनेट एंगल्स है ना सर, ऑल्टरनेट एंगल्स है ना सर, ये पैरेलल लाइंस में जेड वाले एंगल्स, ऑल्टरनेट एंगल्स इक्वल होते हैं। अच्छा, क्या मैं बी डी ओ, चलो ठीक है हटाओ इसको। नेक्स्ट, अब अपन कहेंगे C B is acting as transversal, है ना। अब अपन कहेंगे C D, C B is acting as transversal, C B is acting as transversal या will act as transversal, as acting as transversal, ठीक है। अब अगर ये ट्रांसवर्सल कर रहे हैं तो D C B, angle D C B is equal to angle A B C, ये वाला angle A B C, angle A B C, ये दोनों भी ऑल्टरनेट एंगल्स हैं, इक्वल होंगे, है ना। पैरेलल लाइन से बने हुए ऑल्टरनेट एंगल्स इक्वल होते हैं, ठीक है सर, डन, बिल्कुल सही है। ओके, अब हमें ए ओ बी और डी ओ सी को करना है कॉन्ग्रुएंट, तो जल्दी से बनाते हैं ए ओ बी। ये हो गई सर अपनी ए ओ बी, डी ओ सी सर ये हो गई अपनी डी ओ सी। हम्म, नाम लिख लें, चलिए sir, name done, this is AOB and, uh, this side DOC. Okay, अपन को O is the mid point of AD, O is the mid point of AD, AD का मिड पॉइंट है O, तो सर ये वाली लाइन एंड ये वाली लाइन यानी OD and OA are equal, ठीक है, ठीक है, डन। अब सुनते जाना मेरी बात, इनका नाम लिखते हैं और इन पे सबसे पहले इक्वल का निशान लगाओ, this is equal to this, ठीक है, ऑल्टरनेट एंगल्स थे। उसके अलावा this is equal to this, ठीक है, उसके अलावा this is equal to this, ठीक है। वैसे वर्टिकली अपोजिट एंगल भी है पर उसका कोई फायदा नहीं है, एंगल एंगल साइड से कर लो, ठीक है, एंगल एंगल साइड से अपन कर लेते हैं सर। देखो देखो बेटा, this is an angle which is equal to this is an angle, है ना, इन दोनों का इक्वल दिया है, ठीक है। इसके बाद यहां मुड़े, this is an angle which is equal to, यहां साइड में दिस इज एन एंगल, ये दोनों इक्वल है, ठीक है सर। फिर साइड में मुड़ गए, this is a side A O, this is a side, फिर साइड में मुड़ गए D O, this is a side, जो दोनों इक्वल दिए, angle angle side, angle angle side, इनका नाम लिखेंगे in triangle AOB and DOC. ठीक है, in triangle AOB and DOC what to do now? हाँ भाई, एंगल एंगल साइड का क्राइटेरिया बना दो बेटा। एंगल साइड एंगल भी बन रहा है बेटा, यहाँ यहाँ ASA भी बन रहा है, अगर आप चाहो तो बता दूंगा मैं इसको करने के बाद, ठीक है। This angle is equal to this angle. सबसे पहले ABO is equal to DCO, angle ABO is equal to angle DCO, and the reason behind is alternate angles, ठीक है, ऑल्टरनेट एंगल्स ये ऑलरेडी लिख चुके हैं अपन, ठीक है, डन है, यस सर। फिर ये वाला और ये वाला angle, that is BAO and CDO, BAO, angle BAO is equal to angle CDO, ये भी ऑल्टरनेट एंगल्स हैं, these are also alternate angles. Next angle angle side AO equal DO, AO equal DO, given O is the mid point, ये लिख दो, O is the mid point of mid point of AD। हमें O mid point दिया गया है AD का, देखो O is the mid point of AD, done. तो इसके बाद क्या हुआ सर, इसके बाद बस लिख दो by AAS rule of congruence, rule of congruence. हाँ भाई, ट्रायंगल ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो गए, triangle AOB is congruent to triangle DOC is congruent to triangle DOC, that's it, ठीक है। तो पहला काम तो हो गया। दूसरा काम, O is also the mid point of BC, O AD का मिड पॉइंट तो दिया गया था, O BC का भी मिड पॉइंट प्रूव करना है तो हो जाएगा sir, not a big deal. अब देखो कैसे, देखो अगर O को हमें, O को हमें BC का मिड पॉइंट प्रूव करना है तो basically indirectly they are saying आप CO और BO इनको इक्वल प्रूव कराओ, और वो तो ऑलरेडी प्रूव हो रहा है। कैसे प्रूव हो रहा है, इसके सीपीसीटी से देखो, देखो B से लेकर O ये साइड और C से लेकर O ये साइड, ये दोनों एक दूसरे के कॉरेस्पॉन्डिंग है, ये और ये दोनों कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स हैं, ये साइड और ये साइड एक दूसरे की कॉरेस्पॉन्डिंग है, तो कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स की इक्वल हो जाती है सीपीसीटी से। तो सर इसी के आगे अपन क्या लिखेंगे, we will write by CPCT, by CPCT, ठीक है, क्या इक्वल कर रहे हैं, BO इक्वल CO, ठीक है, BO is equal to CO, और इससे ये चीज तो प्रूव हो गई कि BC इक्वल पार्ट्स में बाइसेक्ट हो गई है, therefore BC is bisected, BC bisect हो गई at O, BC is bisected at O, यानी जो O है वो मिड पॉइंट है BC का, hence O is the mid point of BC, hence O is a mid point, O is the mid point, not a, O is the mid point of BC। ठीक है, लो भाई डन। दूसरा भी हो गया 28 done, 2 more left, 29 and 30 <clears throat> done. I hope इतना क्लियर हो गया होगा। Moving on to next question number 29। ठीक है बेटा, जल्दी से इसको कॉपी कर लो। तो इसको अपन ने कर दिया erase. This is our question number 29। आसान है, छोटा सा क्वेश्चन है, चलो जल्दी करते हैं। ठीक है, देखो बेटा, ABC is an isosceles triangle with AB equal AC। ठीक है, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल बना दो, AB equal AC। ठीक है sir, this is equal to this. ठीक है, ये हो गया बेटा AB, ये हो गया AC। ठीक है, है ना, इक्वल है। Draw AP perpendicular BC। Okay, draw AP perpendicular BC, लो बना दिया AP। ठीक है सर, ये P है, दिस इज P। परपेंडिकुलर है, अगर यहां पर 90 बनाएंगे तो इधर भी बनाना पड़ेगा भाई, परपेंडिकुलर का तो यही मतलब होता है। हमें प्रूव करना है angle B equal angle C, हमें प्रूव करना है angle B equal angle C। मैं तुम्हें बताऊं, ये एक थ्योरम की प्रूविंग पूछ रहे हैं, ये एक थ्योरम की प्रूविंग पूछ रहा है, बताता हूं क्या, सुनो, एक थ्योरम है, बताता हूं बच्चों, थ्योरम हमें भी यूज करके आए यही वाला थ्योरम कहता है कि अगर किसी ट्राइंगल में दो इक्वल साइड्स हैं तो उनके अपोजिट के एंगल्स भी इक्वल होंगे। थ्योरम क्या कहता है? थ्योरम कहता है sides opposite to equal angles, sides opposite to equal angles <clears throat> are also equal in a triangle, are also equal in a triangle. ठीक है, जो दो साइड, जो भी दो साइड है, तीन साइड है, कोई भी हो, तो अब इसी का प्रूफ देना है हमें, इसी थ्योरम का प्रूफ देना है कि भैया अगर दो साइड्स इक्वल हैं तो इस इक्वल साइड के सामने एंगल सी, इसके सामने एंगल बी, ये दोनों इक्वल होंगे, प्रूफ करो। यही तो प्रूफ करना है, angle B equal angle C. तो चलो सर इसका प्रूफ देख लेते हैं। इसके लिए हमें कॉन्ग्रुएंसी ऑब्वियस सी बात है बेटा करानी पड़ेगी। किन ट्राइंगल्स की कॉन्ग्रुएंसी करानी है ये समझते हैं अपन सबसे पहले। ठीक है, चलो तो सर सबसे पहले हमें यहां पर दोनों ट्राइंगल्स बनाने पड़ेंगे जो कॉन्ग्रुएंट करना है, that is APB APC, obvious सी बात है, APB APC। ठीक है, This is A P B, A P C, 90 degree उन्होंने कहा था बनाओ, 90 डिग्री अपन ने बना लिया। This is given equal to this, ये गिवन है, ये दोनों में साइड्स इक्वल है बेटा क्योंकि ये दोनों कॉमन है। आरएचएस से ये दोनों ट्रायंगल हो रहे हैं कॉन्ग्रुएंट। चलो आरएचएस से कॉन्ग्रुएंट कराते हैं बेटा, ठीक है। चलिए सर इनको साइड में रखते हैं। Let us write it down in triangle APB, APB APC। ध्यान रखना अगर इसका नाम आप ऐसे ले रहे हो एपीबी तो फिर आपको इसका नाम ऐसा लेना पड़ेगा एपीसी, ठीक है। चलो APB and triangle APC and triangle APC, ठीक है सर। अब आरएचएस का ब्लॉक बना लो, आर एच एस, आरएचएस का हमने ब्लॉक बना लिया। Sir R stands for right angle, angle APB is equal to angle APC. भैया एपी परपेंडिकुलर बनानी है ना, उन्होंने कहा था एपी परपेंडिकुलर बीसी, तो वो तो 90 डिग्री बनेगा ही। नेक्स्ट हाइपोटेन्यूज, सर इस 90 के जस्ट सामने हाइपोटेन्यूज है एबी, इस 90 के सामने जस्ट हाई सामने हाइपोटेन्यूज है एसी, दोनों इक्वल दिए हैं। AB equal AC, these are given, हमें गिवन है, देखो AB equal AC given. Next is side, तो AP equal AP side, S stands for side common है, AP equal AP common, okay. तो सर ये हो गया हमारा by RHS, by RHS rule of congruence, we can say that by RHS rule of congruence triangle APB is congruent to triangle APC। अब इससे हुआ क्या, कॉन्ग्रुएंट क्यों करा, कॉन्ग्रुएंट तो कहीं कहा नहीं था, तो इससे ये हुआ कि सर हम अपने इन दोनों ट्रायंगल के ये दोनों एंगल्स, एंगल बी और एंगल सी इक्वल करा सकते हैं सीपीसीटी से। जी हाँ, तो अपन इससे क्या कहेंगे, दो ट्रायंगल्स जब कॉन्ग्रुएंट होते हैं तो उनमें सीपीसीटी यानी corresponding parts of congruent triangles equal हो जाते हैं। तो we can say that angle APB ABP ABP ACP is equal to angle ACP, और एक्चुअली इसको हम लिखेंगे angle B is equal to angle C. That's it, यही हमें प्रूफ करना था, ठीक है, यही हमको प्रूफ करना था बेटा। जल्दी से कॉपी कर लो so that we may move on to last question of this session, that is the thirtieth question. 38 नहीं थर्टीएथ। अब कर रहा हूं मैं इसको इरेज, ठीक है सर, ये रहा अपना लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। चलो <clears throat> AB is a line segment and L is its perpendicular bisector, ठीक है। AB एक लाइन सेगमेंट है, हम्म, एक लाइन L है जो इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, ठीक है। लो लाइन L बना दो इसके ऊपर, ये बना दी, ठीक है। और परपेंडिकुलर बाइसेक्टर मतलब ये पॉइंट जो है ये परपेंडिकुलर भी होगा, और बाइसेक्टर का मतलब है this is equal to this, ये दो इक्वल टुकड़े भी कर रहा है। तो अपन ने लाइन डी है ना, ये लाइन है तो इसको एल लिख देंगे ऊपर एल, पर इसका नाम एक्चुअली अपन ने डीसी रख दिया। लाइन तो एल है, दिस इज एल, इसका नाम अपन ने डीसी रख दिया या सीडी रख दिया। एक लाइन एल है जिसका एक्चुअल नाम है सीडी, वो ए बी के ऊपर परपेंडिकुलर है और बाइसेक्टर है, ठीक है सर, ठीक है। ये 90 तो सर ये भी 90 होगा, done. Next, if a point P lies on line L, एक पॉइंट पी है जो लाइन एल पर लाई कर रहा है। देखो सुनो, देखना अपन ने इसको थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा, ओके। अब पॉइंट अपन ने जैसे वो कह रहे हैं पॉइंट पी लो लाइन एल के ऊपर, लो भैया ये पॉइंट ले लिया पी, ठीक है, ये पॉइंट ले लिया सर पी, ओके। हमें शो करना है, show that P is equidistance from A and B. Sir A से पी का डिस्टेंस और ए से बी का डिस्टेंस, पी से पी से, ए से पी का और बी से पी का डिस्टेंस बराबर है, मतलब A P is equal to B P, ये हमें प्रूव करना है। This is to be proven, ये हमको सर प्रूव करना है, ठीक है। ये पॉइंट पी है, ये पॉइंट बी है, ये पॉइंट ए है, ठीक है। तो मैं तुम्हें एक चीज बता देना चाहता हूं, शायद मुझे ऐसी याद आ रही कि ये क्वेश्चन मैं करा चुका हूं। देखो जब भी कोई लाइन सेगमेंट हो, और सेगमेंट की बात कर रहा हूं, लाइन की नहीं, लाइन सेगमेंट, और उसका आप एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना दो, मतलब परपेंडिकुलर बाइसेक्टर मतलब परपेंडिकुलर भी हो और इसको दो इक्वल टुकड़े भी कर रहा हो, तो याद रखना इस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के ऊपर आप कोई भी पॉइंट ले लो, कोई भी पॉइंट, जैसे यहां ले लो, यहां ले लो, यहां ले लो, कहीं भी ले लो, ये पॉइंट इससे और इससे बराबर डिस्टेंस पर होगा, ये दोनों इक्वल होंगे। अगर तुम्हें यहां पॉइंट लेना है तो ये इससे और ये इससे बराबर दूरी पर होगा, ये बात याद रखना। एक लाइन, उसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, बाइसेक्टर के ऊपर कोई भी पॉइंट ले लो, वो पॉइंट उस लाइन सेगमेंट के दोनों पॉइंट या एंड पॉइंट से बराबर दूरी पर होगा, ठीक है। लर्न, इतना लर्न कर लो, इतना दिमाग में फीड कर लो, ठीक है सर। तो चलो शुरू करते हैं, ठीक है, शुरू करते हैं। सी हटा दो, सी का काम नहीं है, यहां अपन एल लिख लेते हैं कि ये लाइन एल है, ठीक है, डन। हमें प्रूव करना है पी से लेकर A is equal to P से लेकर B, this we have to prove, ठीक है सर। जल्दी से लिखते हैं टू प्रूव, PA is equal to बेटा PB, PA is equal to PB, ठीक है सर। कैसे प्रूव करेंगे, पहले गिवन तो लिख लो, गिवन क्या क्या है। ओके, गिवन है अपने पास, हम्म, 90 है ना, PD is perpendicular AB, यानी एंगल PDA और PDB 90 डिग्री, एंगल PDA और angle PDB is equal to both 90, ठीक है सर। नेक्स्ट अपन को ये बाइसेक्टर भी दिया, यानी AD is equal to BD, ये भी दिया हुआ है ना बाइसेक्टर। दूसरी चीज अपन को क्या दी है, तो पहली चीज दी है। दूसरी चीज हमें दी है कि जो लाइन L है, जो लाइन L है, L bisect AB, L bisects AB, that means हमें ये दिया गया है AD equal BD, AD equal BD, ये भी हमको दिया गया है। बस आप शुरू करते हैं भाई, दो ट्राइंगल आपको दिख ही रहे हैं बच्चा, है ना, दो ट्राइंगल्स अपन को दिख ही रहे हैं, उन दोनों ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट करेंगे। सर कौन से दो ट्राइंगल्स हैं, एक है बेटा PDA और एक है PDB, तो PDA बना लेते हैं सर और PDB बना लेते हैं। This is PDA, this is PDB, okay. हाँ भाई, this is PDA, this is PDB, ये दोनों 90 डिग्री हैं सर, दीज आर 90 डिग्री है ना, राइट एंगल है, ठीक है, डन। ये और ये इक्वल दिए गए हैं सर, AD equal BD, ठीक है। और कुछ इक्वल है? और कुछ इक्वल नहीं है, लेकिन हाँ इक्वल दिख रहा है sir, PD is equal to PD common है ना, कॉमन साइड है, ठीक है, बिल्कुल सही सर, बिल्कुल सही, ओके। अब यहां पर तुम्हें क्राइटेरिया बताऊं, आरएचएस तो लग ही नहीं रहा बेटा, राइट एंगल ट्राइंगल है ना, आरएचएस तो लग ही नहीं रहा, सबसे पहले आरएचएस ही चेक करना चाहिए। तो सर सबसे पहले देखना ये दोनों साइड्स हैं, PD इक्वल PD साइड्स हैं, है ना, दिस इज आल्सो साइड, तो ये साइड इक्वल साइड है, है ना। फिर अपने पास आता है right angle, angle right angle है, यानी एंगल इक्वल एंगल, आर नहीं लिखेंगे अपन, एंगल लिखेंगे क्योंकि आरएचएस हो नहीं रहा यहाँ, एंगल इक्वल एंगल। फिर आती है बच्चों ये वाली side, that is AD equal BD, ये वाली साइड AD इक्वल BD, तो sir side angle side, side angle side हो जाएगा। तो देयरफॉर अपन ट्राइंगल का नाम लिखते हैं पहले, in triangle PDA and PDB, PDA and triangle PDB and triangle PDB, ठीक है सर। एस ए एस से करना है <coughs> और किसी से नहीं डरना है, एस ए एस, ठीक है sir, done. This is side equal side, PD equal PD, ये है common, PD equal PD is common, तो वी विल राइट कॉमन।
ठीक है, next angle equal angle PDA equal PDB, angle PDA is equal to angle PDB. ये दोनों 90 डिग्री हैं बेटा, ईच 90 डिग्री ईच, और एक तरह से दिए ही गए हैं अपन को, परपेंडिकुलर बोला ही था इन्होंने। Last AD equal BD, AD equal BD, this is given to us बेटा, है ना, ये अपन को गिवन है, तो let us write given. Next, last but not the least, therefore triangle PDA and PDB are congruent by, अरे वो तो लिख लें यार, by SAS, by SAS rule, by SAS rule of congruence, by SAS rule of congruence, triangle PDA is congruent to triangle PDB. और अब कॉन्ग्रुएंस से क्या हुआ, यही प्रूव होगा सर, यही करना था ना, PA जो P है वो A से और जो P है वो B से इक्वल डिस्टेंस पर है, therefore by CPCT, by CPCT we can say that PA is equal to PB, hence proved, है ना। पूरी लाइन लिखेंगे बेटा अपन अभी, hence proved. क्या लाइन लिखेंगे सर? लाइन हमें लिखनी है, यहां पर लाइन लिखनी है, therefore point P, point P on perpendicular bisector of AB, point P on perpendicular, perpendicular bisector, point P perpendicular bisector पे है, on perpendicular bisector L of AB is equidistant from A and B, is equidistant, is equidistant from A and B बेटा, from A and B. ये अपन को प्रूफ करना था। This was the last question और अपना सेशन हो गया है समाप्त। ठीक है, चलो भाई, I hope आपको सेशन अच्छा लगा होगा। जल्दी से अपन इसको क्लोज कर देते हैं, थोड़ा सा लेंदी चला गया ये, because इसमें कुछ क्वेश्चंस, चार क्वेश्चंस ऐसे, ऐसे थे जिनमें टाइम लग गया और काफी पार्ट्स थे, चार चार पार्ट्स भी थे। ठीक है, तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना। अगर आपको नोट्स की जरूरत है तो आपको नोट्स के लिए डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई है, उस लिंक पर क्लिक कीजिए तो आप सीधा एक ऐसे वेब पेज पर पहुंच जाएंगे जहां से आप अपनी रिक्वायरमेंट के according E-Notes and E books download कर सकते हैं। हमारे पास क्लास 6 से लेकर क्लास 12 इंग्लिश मीडियम, CBSE बोर्ड, सारे सब्जेक्ट्स के नोट्स प्रिपेयर्ड हैं। आप आइए उन नोट्स को देखिए और अपनी पढ़ाई बढ़िया कीजिए, बूस्ट कीजिए। Magnet Brains प्रोवाइड करता है K twelve, that is <coughs> किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्व तक all the classes, all the subject, पूरे पूरे सिलेबस के videos and that too free of cost. बढ़िया तरीके से फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाई कीजिए और अपने मम्मी पापा का नाम रोशन कीजिए। ऐसे ही आगे बढ़ते रहिए। इसी के साथ सेशन को समाप्त करते हैं। जल्दी मिलेंगे next session. Till then happy learning, take care, bye.